Hello everyone, welcome to all of you guys, very very warm welcome to all of you on Unacademy UPSC Hindi. तो देखिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट Current Affairs की जो कि environment and ecology में आते हैं। कल किसी बच्चे ने पूछा था कमेंट सेक्शन में कि ये किस महीने का करंट अफेयर है, तो बच्चों मैं पहले ही आपको बता दूं कि यहां पर environment and ecology के करंट अफेयर जो करवाए जा रहे हैं वो जनवरी से लेकर जनवरी 2020 से लेकर हमारे प्रीलिम्स में जहां तक करंट अफेयर आएगा, यानी कि अक्टूबर में आपका हमारा प्रीलिम्स है, तो कम से कम आपको कम से कम आपको अगस्त 2021 तक का करंट अफेयर करना होगा। तो मैं आपको पूरा करंट अफेयर करवाऊंगा जनवरी 2020 से लेकर अगस्त 2021 तक का। हम तीन सब्जेक्ट के करंट अफेयर यहां पर करेंगे जिनका प्रीलिम्स में काफी महत्व है। एनवायरमेंट की क्लासेस तो मेरी चालू हो ही गई हैं, साथ साथ में economics की क्लासेस भी मैं लूंगा यहां पर, economy current affairs की और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। तो ये तीन विषय जो कि पूरे पूरे डिपेंड करते हैं करंट अफेयर पर, तो एनवायरमेंट, economy और साइंस एंड टेक, इनका करंट अफेयर्स होगा जनवरी से लेकर अगस्त तक, ठीक है। और कोई भी बच्चा ये ना सोचे कि पेपर बन चुका होगा यूपीएससी का, आगे का करंट अफेयर नहीं आएगा, सर क्यों कर रहे हो। बेटा सब आता है, पेपर कितना भी कोई भी बन क्यों ना चुका हो, पर तीन चार क्वेश्चन जोड़ना कोई बड़ी बात नहीं है। और यूपीएससी रातों रात तीन चार क्वेश्चन जोड़ सकती है और तीन चार क्वेश्चन की कीमत वही इंसान समझ सकता है जो कि एक नंबर से प्रीलिम्स को पास करने से रह जाता है। तो तीन चार क्वेश्चनों को हल्के में मत लो, कर लो अगस्त तक का करंट अफेयर्स, दो चार महीने का ही तो एक्स्ट्रा करना है। अगर एक क्वेश्चन भी ठीक हो गया ना तो तुम पास हो सकते हो, क्योंकि एक एक नंबर से अच्छे अच्छे लोग रह जाते हैं। तो इसीलिए हम अगस्त 2021 तक का complete current affairs करेंगे environment, economy and science and technology का। और आपको अगर हमारी द हिंदू के सेशंस लेने हैं तो मेरी द Hindu analysis का सेशन भी होता है हमारे let's crack UPSC CSE Hindi के चैनल पर सुबह नौ बजे, उसे भी आप ले सकते हो फॉर डेली Current Affairs. तो गाइज अनअकैडमी आपको इंडिया की मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज दे रहा है जिसमें 80 टेस्ट हैं जो कि एक साल तक आपके चलेंगे। तो इन्हें आप अगर एक साल या उससे ज्यादा का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो तीस हजार की ये टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पर कंप्लीटली फ्री अवेलेबल हो जाएगी। दोस्तों इसी तरीके से अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लोगे तो अनअकैडमी आपको महा सब्सक्रिप्शन ऑफर दे रहा है जिसमें S S live referral code को यूज कर कर आप एक साल के सब्सक्रिप्शन में मेंस 2022 तक का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, दो साल के सब्सक्रिप्शन में आप मेंस 2023 तक का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो अगर आप S S live referral code use करते हो तो। साथ साथ में बच्चों यहाँ पर अगर आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लोगे, कॉम्बो सब्सक्रिप्शन का मतलब है कि ऑप्शनल भी साथ में लेते हो जीएस के, तो आपको 35% डिस्काउंट मिलेगा double S live referral code के साथ में। साथ साथ अनअकैडमी की जो बुक्स आपके घरों तक पहुंचती हैं वो अब हिंदी में भी अवेलेबल है, तो worth rupees ten thousand books will be available to you in Hindi medium also. साथ साथ लोन फैसिलिटी अनअकैडमी आपको दे ही रहा है और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में एक इंडिया की बेस्ट टीम आपको गाइड करेगी, तो चाहे आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लो या फिर जीएस का प्लस सब्सक्रिप्शन लो, दोनों में ही आप S S L I V E referral code को यूज कर सकते हो। Then you will get minimum ten percent discount और मैक्सिमम 35% डिस्काउंट यहाँ आपको अवेलेबल होगा। और इस सब्सक्रिप्शन के साथ में आपको मेरी गाइडेंस, हमारे सारे नोट्स और कंप्लीट हमारी टीम भी आपको गाइड करेगी। तो यूज कीजिएगा S S live referral code और इसे आप कैपिटल लेटर्स में ही यूज करें विदाउट एनी स्पेस। और ध्यान रखिएगा अनअकैडमी ऐप पर फ्री क्लासेस चल रही हैं डेली 3 पीएम पर प्री स्टॉर्मिंग की क्लासेस, जो जहां पर हम कंप्लीट प्रीलिम्स का रिवीजन कर रहे हैं हर विषय का एमसीक्यू के माध्यम से, क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में। तो कम से कम 4 टेस्ट सीरीज को इन इंक्लूड कर कर यह क्लासेस चलाई जा रही हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर मोर देन 50% क्वेश्चन आपको मिलेंगे प्रीलिम्स 2021 में। तो इसे अगर आप डेली अटेंड करते हो टिल प्रीलिम्स यानी कि टिल सितंबर, तो डेफिनेटली मोर देन 50 क्वेश्चन यहाँ आपको अवेलेबल हो जाएंगे। बाकी मेरी जितनी भी क्लासेस होती हैं उन और सारे नोट्सों के लिए आप S K Sharma sir official के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और इसे सर्च करने के लिए आप लिखिएगा टेलीग्राम पर सिर्फ at the rate Unacademy S K Sharma, at the rate Unacademy S K Sharma Telegram channel पर लिखो। ये नया टेलीग्राम चैनल है फॉर you, तो उसे आप ज्वाइन कर सकते हो, वहां से आपको सारी पीडीएफ्स अवेलेबल हो जाएगी। या चलिए एक बच्चे प्रेजेंट हो गए हैं, चलिए लगता है फिर भी ना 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 क्लास चालू हुई है बेटा, अभी अभी से खत्म कहाँ कर रहे हो, अभी तो शो चालू हुआ है, अभी तो रात बाकी है और क्लास भी बाकी है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं पर्यावरण में एक नए परिवर्तन से, और ये नया परिवर्तन देखा गया हिमालय आईबैक्स पे। कुछ एक विशेष प्रकार की बकरियां होती हैं जिन्हें कहा जाता है आईबैक्स, क्योंकि इन बकरियों के पैरों में वो ताकत होती है कि ये पर्वतों में चढ़ जाएं। तो ऐसे ही एक फेमस जीव है जिसका नाम है हिमालयन आईबैक्स। देखने में काफी खूंखार नजर आता है, सींग इसके काफी आकर्षक होते हैं। तो अभी रिसेंटली एंडेंजर्ड स्पीशीज रिसर्च ने एंडेंजर्ड स्पीशीज रिसर्च ने एक लेख प्रकाशित किया और उसमें कहा गया कि भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि हिमालयन आईबैक्स और जो साइबेरिया में पाया जाने वाला साइबेरियन आईबैक्स है वह प्रजाति अलग अलग है और विशिष्ट प्रजाति है। पहले माना जाता था कि साइबेरियन आईबैक्स और जो हिमालयन आईबैक्स है वो एक ही जैसे हैं, एक ही फैमिली के हैं, पर अब पाया गया कि नहीं भाई, हिमालयन आईबैक्स बिल्कुल अलग है और साइबेरियन आईबैक्स बिल्कुल अलग प्रजाति का है। तो ये काफी नए नए अंतर यहाँ पर हमें देखने को मिले। तो क्या क्या क्लेम किया गया है यहाँ पर, तो हमारा जो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है वो कहती है कि हिमालय अध्ययन पर हमने एक राष्ट्रीय मिशन चला रखा है, हमने चला रखा है national mission on Himalayan studies. उसमें हम कुछ बात कर रहे थे और उन सभी चीजों के अंदर देखा गया कि लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश में आईबैक्स जो पाए जाते हैं उनके अंदर हमारे साइबेरियन आईबैक्स से बहुत विशिष्ट लक्षण हैं। पहले माना जाता था कि एक ही प्रजाति है, पर अब बिल्कुल अलग-अलग ये लक्षण पाए गए हैं। तो ध्यान रखिएगा कहां-कहां मिलते हैं ये। ये प्रजातियां हमें मिलती हैं मध्य एशिया, ताजिकिस्तान, अल्टाई माउंटेन और मंगोलिया एवं रूस में ये पाई जाती हैं। कहां-कहां पाई जाएंगी? मध्य एशिया, ताजिकिस्तान, अल्टाई पर्वत और मंगोलिया एवं रूस के अंदर ये पाई जाती हैं। पर इन पर फिर रिसर्च होती गई, रिसर्च होती गई और फिर हमने देखा कि इनके जो आनुवांशिक अनुक्रम हैं वो अलग-अलग हैं। क्योंकि बच्चों अगर कोई एक ही फैमिली का होता है ना तो उसके डीएनए और आनुवांशिक अनुक्रम सेम होते हैं। डीएनए प्रोफाइलिंग सेम होनी चाहिए, आनुवांशिक क्रम सेम होना चाहिए, पर यहां पर अलग-अलग आनुवांशिक क्रम पाए गए। तो फिर यहां पर देखा गया कि साइबेरियन आईबैक्स अलग है, अलग फैमिली का है और हिमालयन आईबैक्स अलग फैमिली का है। बट देखो बच्चों क्या होता है कि जैसे जैसे भौगोलिक परिस्थितियां बदलती हैं, जैसे जैसे रहन सहन बदलता है, तो उसी प्रकार से उस पर्यावरण में रहने की अनुकूलन क्षमता हमें आ जाती है। जैसे कि अगर आप लद्दाख में रह रहे हो तो हो सकता है कि आपके बाल घने घने हो और आपको वो सर्दियों से बचाते हो। ऐसे ही हमारे जैसलमेर के आदमियों को देख लो, स्किन चमड़ी बहुत मोटी पाई जाती है ताकि क्या हो, पसीना कम बहे, वाष्पोत्सर्जन कम हो। ऐसे ही सबके अलग-अलग भौगोलिक परिस्थितियों के अनुसार अलग-अलग अनुकूलन क्षमता आ जाती है। और कुछ ऐसी ही भौगोलिक परिस्थितियां बदल गई हिमालयन आईबैक्स की और साइबेरियन आईबैक्स की, और इसी वजह से इनमें भी अनुकूलन के गुण के अनु-, अनुसार इनके आनुवांशिक क्रम बदल गए हैं। यहां पर हमें पता चला है कि साइबेरियन आईबैक्स जो था उसकी आनुवांशिक संरचना में प्लीस्टोसीन युग, प्लीस्टोसीन युग ज्योग्राफी में आपने टाइम स्केल में पढ़ा होगा, प्लीस्टोसीन युग जो कि लगभग 24 लाख वर्ष पहले का था, वहीं पर परिवर्तन आ गया था।
पहले हम सोचते थे कि इसमें जो परिवर्तन हुआ वो लगभग छियासठ लाख वर्ष पहले हुआ था, पर अब देखा गया कि नहीं, इसमें परिवर्तन 24 लाख साल पहले हो गया था। तो कई परिवर्तन यहां पर देखे गए हैं। तो देखिए यहां पर आखिर ये ऐसा परिवर्तन क्यों मिल रहा है, आईबैक्स आपको कहां पर मिलते हैं, इन सभी चीजों को हमें देखने की आवश्यकता है। तो देखिए आईबैक्स कहां कहां पर हैं, वितरण कहां कहां पर है। तो पहला भौगोलिक क्षेत्र, साइबेरियन आईबैक्स जो होते हैं वो एक जंगली बकरी की प्रजाति होती है। यह ठंडे मरुस्थल, दो प्रकार के मरुस्थल होते हैं, एक तो होता है हॉट डेजर्ट और दूसरा होता है कोल्ड डेजर्ट। जैसे कि हॉट डेजर्ट में आप जानते हो सहारा है, हमारा थार है, वैसे ही कोल्ड डेजर्ट में आपके दक्षिण अमेरिका के डेजर्ट आ जाते हैं लाइक अटाकामा एंड ऑल। तो इसीलिए जो शीत मरुस्थल होते हैं जैसे कि साइबेरिया, तो वहां पर चट्टानी दृश्य भूमि पर और जो बहुत ही तेज ढाल होती है, बहुत ही तीव्र ढाल होती है, खड़ी चट्टान होती है, उसमें चढ़ने की शक्ति होती है साइबेरियन आईबैक्स में। तो उच्च समतल भूमि, पर्वतीय कगार और पहाड़ियों की तलहटियों में पाए जाती हैं साइबेरियन आईबैक्स। तो ये क्या है, एक जंगली बकरी है। तो वैश्विक वितरण की बात की जाए तो साइबेरियन आईबैक्स कहां मिलेगा? मंगोलिया से लेकर अल्ताई पर्वत, हंगाई, गोबी डेजर्ट, हारुक पर्वत जैसी कई पर्वत श्रृंखलाओं में देखने को मिलेगा। साथ साथ जो सयान पर्वत है वहां पर भी ये पाया जाएगा और कुछ कुछ तो आपके जो ट्रांस अल्ताई पर्वत है उसके भी बाहर हमें देखने को मिल जाते हैं। एशिया में हमारे कहां कहां मिलते हैं आईबैक्स? एशिया में मिलेगा भारत में, कजाकिस्तान में, ताजिकिस्तान में, मंगोलिया, पाकिस्तान और दक्षिणी साइबेरिया। साथ साथ चीन के अंदर भी ऊंचाइयों पर मिलते हैं। चीन पर में भी 500 मीटर या 6000 मीटर तक की जो ऊंचाई होती है वहां मिलते हैं। तो एशिया में कहां कहां है? भारत, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, मंगोलिया, पाकिस्तान, चीन और दक्षिणी साइबेरिया। साइबेरिया अलग हो गया बट उसको भी डाल लेना है ना। तो देखिए भारत में हमारे मेनली कहां मिलेगा? लद्दाख, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश, ट्रांस हिमालय। तो मेनली लद्दाख, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश जो है वहां पर ये एशियन आईबैक्स हमें देखने को मिलते हैं, हिमालयन आईबैक्स हमें देखने को मिलते हैं। आईयूसीएन की लिस्ट में ये आईबैक्स की स्थिति क्या है? आईयूसीएन में ये लीस्ट कंसर्न है, यानी कि अभी ये संकटग्रस्त नहीं हुए हैं, इनकी जान माल पर कोई ज्यादा खतरा नहीं मंडरा रहा है। तो आईयूसीएन की लिस्ट में बच्चों क्या है, यह लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में आते हैं। लीस्ट कंसर्न है कि अभी अच्छी खासी संख्या है ओवरऑल आईबैक्स की, इसमें हिमालयन भी है और साइबेरियन भी है। तो मेनली हिमालयन आईबैक्स भी हमारा लीस्ट कंसर्न है और साइबेरियन भी है। इसका वैज्ञानिक नाम है कैप्रा सिबेरिका।
कैप्रा सिबेरिका वैज्ञानिक नाम है हमारे हिमालयन आईबैक्स का, और इसे भी संरक्षित रखा गया है भारत की वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की सूची एक में इसे रखा गया है। और भारत में मुख्य रूप से है हिमाचल प्रदेश का जो पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान है, पिन वैली नेशनल पार्क में मिलेगा। और जम्मू कश्मीर में एक अभ्यारण्य है कांजी वन्यजीव अभ्यारण्य, वहां पर भी ये पाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, Pin Valley National Park Himachal Pradesh और Kaanji wildlife sanctuary Jammu Kashmir में आपको हिमालयन आईबैक्स देखने को मिलेगा। तो इट शुड बी रिमेंबर. सभी को याद हो गया आईयूसीएन में क्या है, हमारे आईबैक्स लीस्ट कंसर्न है। तो ये बात हो गई हमारे हिमालयन आईबैक्स की। अब बच्चों एक बीमारी है जिसने काफी लोगों की नाक में दम कर दिया और यह भी जूनोटिक डिजीज है। जानवरों से आप गलत व्यवहार करोगे, जंगलों को आप नष्ट करोगे तो जंगल और जानवर आपको भी नष्ट करेंगे। अभी एक फेमस मूवी आई है, फेमस तो नहीं कह सकते, अभी हमारे अमेजन प्राइम पर एक मूवी आई है, आपके हीरोइन का नाम हम हमेशा भूल जाते हैं, शेरनी, ठीक है, काफी अमेजन प्राइम वाले प्रोमो भी निकाल रहे हैं। तो उसमें एक डायलॉग है, जंगल पर जितना तुम निर्भर करते हो ना उतना ही जंगल भी तुम पर निर्भर करता है। तुम जंगल को बचाओगे तो जंगल तुम्हें बचाएगा। यानी कि अगर तुमने वन्य जीवों को नहीं मारा तो वन्य जीव भी तुम्हें नहीं मारेंगे। तो अब हम लोगों ने तो वन्य जीव और जंगलों का जीना नष्ट कर दिया है, तो वैसे ही वो लोग भी हमें परेशान कर रहे हैं। और उसी का उदाहरण है जूनोटिक डिजीज। क्या है? जूनोटिक डिजीज। क्या होती है जूनोटिक डिजीज? जूनोटिक डिजीज या जूनोटिक रोग वो रोग होते हैं जो कि मानव और जानवरों के संपर्क में आने से बनते हैं। यानी कि कुछ ऐसे वायरस, कुछ ऐसे रोगाणु होते हैं जो कि जानवरों के लिए हानिकारक नहीं है, पर जब हम उन जानवरों के संपर्क में आते हैं, जैसे कि मान लो कि आपके कोई निपाह वायरस है, फ्रूट बैट यानी कि चमगादड़ के लिए वो हानिकारक नहीं था, पर चमगादड़ जब किसी फल पर बैठा, उसने वो निपाह वायरस उस फल पर छोड़ दिया और वो फल आपने खा लिया, तो आपको फिर निपाह वायरस से आप संक्रमित हो जाओगे क्योंकि वो आपके लिए हानिकारक है। तो कुछ ऐसे वायरस होते हैं जो जानवरों के लिए हानिकारक नहीं है, पर जैसे ही आपके शरीर में जाते हैं तो वो हमारे लिए हानिकारक हो जाएंगे। और ऐसे ही कुछ ऐसे वायरस भी होते हैं जो कि जानवरों के लिए भी हानिकारक होते हैं, और उन्हीं वायरसेस के अंदर से एक वायरस आया है, एक बीमारी आई है जिसे बोलते हैं जूनोटिक डिजीज तो नहीं कह सकते, पर हाँ ये अफ्रीकन स्वाइन फीवर है जो कि सुअरों को हो रहा है। सुअरों की काफी संख्या में मृत्यु हो रही है। माना कि ये मानव में फैल सकता है, पर अभी तक कोई ऐसा केस नहीं देखा गया कि यह मानवों के अंदर भी फैल रहा है। परंतु फ्यूचर में हो सकता है कि उत्परिवर्तन हो। उत्परिवर्तन या म्यूटेशन का मतलब क्या है? जब वायरस अपने आनुवांशिक अनुक्रमों को बदल देता है और ऐसे आनुवांशिक अनुक्रम बना लेता है जिससे कि वह होस्ट यानी कि मानव के शरीर में रह सके।
तो उसे ही उत्परिवर्तन कहते हैं। तो उत्परिवर्तन करके हो सकता है कि अफ्रीकन स्वाइन फीवर भी ऐसा हो जाए जो मानवों में फैल जाए, तो उसे हमें देखना होगा। तो क्या है अफ्रीकन स्वाइन फीवर? केंद्र सरकार ने असम राज्य में अफ्रीकन स्वाइन फीवर से प्रभावित सूर्य जो सुअर हैं उन सभी का इलाज करने की सोची है। अफ्रीकन स्वाइन फीवर ASF घरेलू और जंगली सुअरों में होने वाली एक अत्यधिक संक्रामक बीमारी है और यह रक्त स्रावी वायरल बीमारी है। माना कि मनुष्यों में इतनी नहीं फैलती है, परंतु सुअरों के लिए ये कोरोना से भी घातक और बहुत तेजी से फैलती है, क्योंकि जिसको सुअरों के अंदर ये बीमारी हो गई उनके शरीर के अंदर इंटरनल ब्लीडिंग होने लग जाएगी। जो शरीर के अंदर जो आंतें होती हैं उनसे खून निकलने लग जाएगा। और सोच के देखो किसी सुअर की नसें हैं वो फट गई और अंदर ही अंदर खून ही खून हो गया, बेचारा मरेगा नहीं मरेगा? तो बिल्कुल वैसे ही it is a haemorrhagic fever. ये क्या है? अंतःस्रावी वायर, वायरल है। तो जो भी अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं वो अंदर ही फट जाती है और खून बह जाता है और शरीर के इस तरीके से पूरे सुअर की मृत्यु हो जाती है, बहुत जल्दी से हो जाती है। यह एक फैमिली से आया है वायरस और उस वायरस की फैमिली का नाम है एस फेर विरेडे। क्या है? एस फेर विरेडे परिवार का ये है। जैसे कि कोरोना वायरस का परिवार है कोरोनोविरिडाई, कोरोविनिडाई परिवार का है और उसमें भी बीटा जो प्रकार का कोरोविनिडाई है उससे कोरोना फैला है। वैसे ही ये जो है आपके एस फेर विरिडे परिवार का है और यह डीएनए वायरस के कारण होता है। क्या है? डीएनए। जैसे कि कोरोना क्या है हमारा आरएनए बेस्ड वायर है। आरएनए यानी कि एक न्यूक्लिक अम्ल, राइबो न्यूक्लिक एसिड। क्या होता है कि कोई भी कोशिकाएं होती हैं उसमें होता है केंद्रक और उस केंद्रक के अंदर एक अम्ल भरा रहता है जिसे बोलते हैं नाभिकीय अम्ल। और नाभिकीय अम्ल ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है राइबो शर्करा द्वारा निर्मित नाभिकीय अम्ल, उसे बोला जाता है राइबोज न्यूक्लिक एसिड आरएनए। और एक नाभिकीय अम्ल होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक अम्ल, यानी कि एक ऐसी राइबो शर्करा जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है। तो deoxyribonucleic acid DNA generally मानव के अंदर डीएनए टाइप के वायरस कम प्रभावी होते हैं, आरएनए टाइप के वायरस ज्यादा प्रभावी होते हैं, क्योंकि कोरोना आरएनए टाइप का वायरस है। तो जब भी आरएनए की जरूरत पड़ती है प्रोटीन संश्लेषण में और हमें हमारे शरीर के विकास के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है, तो जब आरएनए प्रोटीन संश्लेषण करता है तो वह कई उत्परिवर्तन करके शरीर में घुस जाता है और हमें परेशान करता है। पर यहां जानवरों में डीएनए टाइप के वायरस भी हानिकारक हो सकते हैं। तो Ribonucleic acid based DNA type का वायरस है एएसएफ, अफ्रीकन स्वाइन फीवर का जो वायरस है वो डीएनए वायरस है, आरएनए नहीं है, तो ध्यान रखिएगा। और यहां पर दो प्रकार के अफ्रीकन स्वाइन फीवर होते हैं, एक होता है क्लासिकल स्वाइन फीवर जो कि पुराने टाइम का ओल्ड एज का है, ठीक है, और एक है नया वाला अफ्रीकन स्वाइन फीवर। इन दोनों के लक्षण बिल्कुल समान होते हैं, पर जो एएसएफ है वो क्लासिकल वायरस के बिल्कुल भिन्न होता है और दोनों का कोई रिलेशन नहीं है। लक्षण सेम दिखेंगे पर दोनों बिल्कुल अलग-अलग हैं, क्लासिकल वाला पुराना वाला अलग है और नया वाला अलग है, ठीक है। तो मेनली क्या होता है, कैसे फैलता है ये, क्या होता है, सुअर रहते हैं गंदगी के अंदर और सुअरों के ऊपर छोटे छोटी जो तीलियां वीलियां टिक्स जो होती है ना, जैसे कि सुअरों के बालों पर छोटी मोटी तीलियां टिक्स विक्स क्या होती हैं, चिपक जाती हैं। अब वो चिपक गई तो यहां पर बायोलॉजिकल वेक्टर वही होती हैं। कभी वैसे तो आपने देखा नहीं होगा, अब तो सुअर दिखते ही नहीं आसपास, पहले जब गंदगी या स्लम एरियाज में जब जाओगे तो दिखेंगे। तो सुअरों के शरीर पर क्या होता है, छोटे मोटे जुए टाइप की, आपके छोटी मोटी तीलियां टाइप की, ईलियां टाइप की सॉफ्ट टिक्स होती हैं, वो होती हैं बायोलॉजिकल वेक्टर। तो उनके माध्यम से, उनके माध्यम से यहां पर अफ्रीकन स्वाइन वेक्टर फैल जाता है। तो ये जो बायोलॉजिकल वेक्टर्स हैं वो सुअरों के शरीर पर चिपकेंगे और फिर ये हो जाएंगे। अब क्या होता है, अब यहां पर सुअर फिर बूचड़ खाने में जाते हैं कसाई घर में, और फिर वहां पर और गंदगी रहती है, वो टिक्स जो होती हैं कसाई वाले के कसाई के कपड़ों पर लग जाती हैं, फिर वो पूरे सुअरों को ग्रसित कर देती है। तो इस तरीके से बहुत तेजी से फैल जाता है, क्योंकि टिक्स तो क्या होती है, बहुत संख्या में होती हैं सॉफ्ट टिक्स, और वो बहुत तेजी से सुअरों के शरीर पर चिपक जाएंगे और फटाक से सारे के सारे सुअरों को संक्रमित कर देंगे। इसीलिए कोरोना से भी ज्यादा संक्रामक है ये अफ्रीकन स्वाइन फीवर, पर ये संक्रामक है सिर्फ पशुओं में, मानव में इतना संक्रामक नहीं है। तो इसीलिए बहुत तेजी से फैल गया। और इसके अंदर क्या होता है, क्या लक्षण होते हैं, सुअर के कान लाल पड़ जाएंगे, स्किन बिल्कुल लाल हो जाएगी, जैसे कि नॉर्मल सुअर ऐसा था और अब आपके बिल्कुल लाल लाल हो गया, जैसे कि कोई ब्लड बाहर ही आ गया इसके अंदर। सुअर को उल्टी होने लग जाएगी और सुअर को डायरिया भी हो जाएगा, बहुत तेज बुखार भी रहता है सुअर को इसके अंदर। तो ये सारी समस्याएं हो जाती हैं। तो देखिए यहां पर अफ्रीकन स्वाइन फीवर जो है वह क्या है, डीएनए टाइप का वायरस को रखता है और इसमें होते हैं डीएनए जीनोम, यानी कि यह डीएनए पॉलीमरेज प्रक्रिया के द्वारा वृद्धि करते हैं। पॉलीमरेज प्रक्रिया क्या होती है, थोड़ा सा पीछे चलो याद करो।
जब भी डीएनए प्रोफाइलिंग की जाती थी तो एक टेक्निक सबने सुनी होगी, और अभी कोरोना के टाइम पर तो वो टेक्निक बहुत प्रभावी हो गई है, जिसे बोलते हैं PCR technique, polymerase chain reaction technique. आपके शॉर्ट में समझ लेते हैं इसे क्या होती है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेक्निक। तो बच्चों पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेक्निक यानी कि पीसीआर, इसमें क्या होता है, बहुलकीकरण होता है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेक्निक। हमें जब भी कोई डीएनए प्रोफाइल बनाना होता है, कोई भी क्लोन बनाना है, तो हम क्या करते हैं, डीएनए लेते हैं, डीएनए का एक खंड काट लेते हैं, उस खंड को हटाकर जो भी वांछित खंड है वो लगा देते हैं। फिर उस वांछित खंड को लगाने के बाद में, जैसे कि मान लो मेरे पास ये डीएनए मैंने काट लिया, ठीक है, और इस डीएनए के अंदर मैंने एक वांछित खंड लगाया, ये वाला ब्लू वाला वांछित खंड मैंने इसके अंदर लगा दिया, ठीक है, ये वाला वांछित खंड मेरा लग गया है ना, और यहां पर हमारे नाइट्रोजनी क्षारक लगे हुए हैं। अब ये एक से तो मैं पूरा जीव बना नहीं सकता, तो मैं क्या करूंगा, इसका मल्टीप्लिकेशन करूंगा। इसे क्या करूंगा, मल्टीप्लिकेशन करूंगा। और जब इसका मल्टीप्लिकेशन होता है उसी प्रक्रिया को कहते हैं रेप्लिकेशन, उसी को ही रेप्लिकेशन कहा जाता है। और यह एक वांछित डीएनए से कई सारे वांछित डीएनए बनाने की प्रक्रिया को ही पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन कहते हैं। यानी कि इसमें पॉलीमरीकरण यहाँ किया जाता है, पॉलीमराइजेशन करते हैं, बहुलकीकरण करते हैं और उसकी एक श्रृंखला अभिक्रिया दोहराई जाती है। फिर यहां पर तुम्हारे पास ऐसे बहुत सारे डीएनए बन जाएंगे, बहुत सारे डीएनए बन जाएंगे जो कि हमें चाहिए थे। अब उससे तुम चाहे जीव बनाओ, डीएनए प्रोफाइलिंग करो, बार कोडिंग करो, क्लोन बनाओ, जो करना है तुम करो। तो ये होता है। तो मेनली क्या होता है, कोरोना के अंदर भी हम यही टेक्निक यूज करते हैं, आरटीपीसीआर। आरटीपीसीआर क्या होता है, real time polymerase chain reaction. आपके शरीर में से जो भी नेसल स्वैब्स होते हैं वो ले लिए जाते हैं, जहां जहां आपके वायरस हो सकता है उसका छोटा सा अणु लेते हैं, उसको कई बार श्रृंखला अभिक्रिया से दोहराते हैं, फिर हमें दिख जाता है कि हाँ इसके अंदर वायरस है, इसमें नहीं है, और चेक कर लिया। यही चीज इसमें भी अपनाई जाती है। तो यहां पर क्या होता है हमारे पास, इस तरीके से यहां पर भी डीएनए पॉलीमरेज अभिक्रिया के माध्यम से हम देख लेते हैं कि कहां कहां अफ्रीकन स्वाइन फीवर है। तो डीएनए पॉलीमरेज क्या हो गया, डीएनए पॉलीमरेज एक विशेष प्रकार का प्रोटीन अणु होता है जिसे एंजाइम कहा जाता है, और यह एकल स्ट्रैंड जो आपका द्विकुंडलित डीएनए था उसको अलग-अलग काटकर एकल स्ट्रैंड डीएनए की जो श्रृंखला है उसमें पूरक क्षारकों को जोड़ने का काम करता है। जैसे कि सभी को पता है कि डीएनए के अंदर नाइट्रोजनी क्षारक में एडेनिन थाइमिन से जुड़ता है, आपका साइटोसिन हमारा ग्वानिन से जुड़ता है। तो इस तरीके से आपकी चीजें होती है। साइटोसिन ग्वानिन से जो जुड़ता है वो ट्रिपल बॉन्ड द्वारा जुड़ता है।
है ना। आपके साइटोसिन क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड इस तरीके से होता है। एडेनिन द्विबंध द्वारा ग्वानिन से जुड़ता है और साइटोसिन ट्रिपल बॉन्ड द्वारा आपके यहां से जुड़ता है, किससे, थायामिन से। तो देखो इसको याद रखने का सिंपल सा तरीका है। यहां पर ए यानी लड़का, जी यानी गर्ल्स, लव मैरिज की दोनों मियां बीवी राजी तो इसलिए डबल बॉन्ड। इनकी हुई है अरेंज मैरिज, तो यानी कि दोनों के साथ साथ ट्रिपल बॉन्ड यानी फैमिली का भी सपोर्ट है, तो ये ट्रिपल बॉन्ड है सी टी, ठीक है, साइटोसिन और थायमिन। तो ये आपके ऐसे जुड़ते हैं। अब क्या होता है कि जब आपको वायरसेस को देखना होता है तो हमारे पास डीएनए का एक खंड होता है, यानी कि या तो एक साइड में ए होगा, टी होगा, जी होगा, सी होगा, ऐसे होता है। अब उसका जो पूरक क्षारक है, यानी कि ए है तो उसकी दूसरे साइड में जो दूसरा खंड होगा उसमें टी होगा, वो कट गया है। इधर सी है तो दूसरी साइड में जी होगा। तो इस तरीके से जो पूरक क्षारक होते हैं, पूरक नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं, उन्हें जोड़ दिया जाता है और फिर पूरा का पूरा डीएनए बन जाता है। तो इस तरीके से डीएनए पॉलीमरेज अभिक्रिया होती है और उससे हम पूरा पता लगा लेते हैं कि अफ्रीकन स्वाइन फीवर कैसे है, क्या काम करता है, कौन-कौन सी चीजें होती हैं, कैसे दूर किया जा सकता है, कहाँ वायरस है, किसे हटाना है, वो सब हमें पता चल जाता है। तो यहाँ पर वायरस इसी प्रकार से क्या होता है, दो प्रकार का होता है। एक तो डीएनए का केवल एकल खंड, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस, जैसे कि परवो वायरस, और एक दूसरा डीएनए वायरस क्या होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस होता है। तो देखिए यहां पर आरएनए सदैव एकल खंड का ही होता है, क्योंकि आरएनए की जो संरचना है उसमें एक ही खंड होगा, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर नहीं होती है, द्विखंड नहीं होता है। तो यहां पर जो डबल स्ट्रैंड वाला जो डीएनए वायरस है वह तीन प्रकार के होते हैं। एक होते हैं छोटे आकार वाले डीएनए जीनोम, जैसे कि पेपिलोमा वायरस। पेपिलोमा वायरस से कई लोग ग्रसित होंगे। आपने कई लोगों को देखा होगा कि कई लोगों के शरीर पर मस्से आ जाते हैं। क्या हो जाता है, कई लोगों के शरीर पर मस्से आ जाते हैं और वो आसानी से झड़ते नहीं हैं। कई लोगों के स्किन में क्या होता है, कुछ बीमारियां हो जाती हैं तो मस्से वस्से आ जाते हैं, फिर वो बार बार उगते हैं तो उन्हें कटवाने पड़ते हैं, वॉर्ड्स जिन्हें कहते हैं, डब्ल्यू ए आर टी। तो वो किसकी वजह से होते हैं, वो पेपिलोमा वायरस की वजह से होते हैं। पेपिलोमा वायरस क्या होता है, एक प्रकार का छोटे आकार का डीएनए जीनोम वायरस है। इसीलिए देखा करो, अगर किसी को फैमिली में मस्से की समस्या है तो उसके बच्चों में भी मस्से की समस्या होने की संभावना देखी जाती है। हो सकता है कि ना हो, पर अधिकतर देखा जाता है कि आनुवांशिक रूप से ये फैलते रहते हैं। तो फैमिली में हो सकता है कि चार बच्चों को नहीं है, पर एक बच्चे को जरूर इस तरीके की पेपिलोमा वायरस की बीमारी हो सकती है। तो ये होते हैं डबल स्ट्रैंडेड छोटे आकार के डीएनए जीनोम। ऐसे ही मध्यम आकार के डीएनए जीनोम होते हैं, जैसे कि एडिनो वायरस। एडिनो वायरस ये बहुत हानिकारक वायरस है एडिनो वायरस, और यह आपके मध्यम आकार का होता है, ठीक है। इवन एडिनो वायरस की जो वैक्सीन थी उसी को यूज करते हुए कई वैक्सीन बनी है कोरोना के लिए। इसको है ना एडिनो वायरस की शक्ति को क्षीण कर दिया गया और लाइव एटेन्यूएटेड वायरस भी बनाए गए हैं, वो वैक्सीन बनाई गई हैं। और ऐसे ही एक होते हैं बड़े आकार के डीएनए जीनोम। तो इस तरीके से तीन आकार के डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरसेस होते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो यह डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस है, उसको तोड़ लिया गया। यहां पर एक एंजाइम को यूज किया गया, अवांछित पार्ट को काट लिया गया और जो फिर वांछित पार्ट है उसे किसी अगली कोशिका में डाल दिया। फिर यहां पर यह खंड हमें मिल गया। अब इसके जो पूरक नाइट्रोजनी क्षारक होंगे वो यहां पर जुड़ जाएंगे और फिर हमारे पास में नया डीएनए बन जाएगा। इसी को ही डीएनए संश्लेषण कहते हैं। इस अब जो डीएनए बना उसी को ही बोलते हैं आरडीएनए। आरडीएनए यानी कि रिकॉम्बिनेटेड डीएनए टेक्नोलॉजी इसी को ही कहा जाता है। ये हम वायरसेस में, वैक्सीन्स में, क्लोन बनाने में, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में सब जगह यूज कर सकते हैं। तो देखो अभी अफ्रीकन स्वाइन फीवर में क्या हुआ, आपके जो महामारी है वो बहुत तेजी से फैलने लग गई और काफी सारे सुअरों को मारना पड़ा यहां पर मजबूरी में। तो यहां पर सबसे बड़ी समस्या क्या है, एक तो संक्रमण की, और संक्रमण भी कैसा होना चाहिए, प्रत्यक्ष। पर यह अच्छी बात है मानवों के लिए, अगर हम सुअरों को दूर रख देंगे तो कोई समस्या नहीं है हमें फैलने की, क्योंकि इनके लिए डायरेक्ट कांटेक्ट चाहिए। ये कोरोना की तरह वायु के माध्यम से नहीं फैल सकते, कोरोना की तरह दूषित जल से नहीं फैल सकते। तो ऐसी कई चीजें हैं। जैसे कि कोरोना के अंदर तो पहले सुना था ना कि उत्परिवर्तन ऐसे होने लग गए हैं, कोरोना वायरस की छींकोगे तो वायुमंडल में भी, वायु से भी फैल सकते हैं। माना कि ऐसा हुआ नहीं, पर फिर भी मानवों में नहीं फैल पा रहा है क्योंकि इनके लिए प्रत्यक्ष संक्रमण की आवश्यकता है, यानी कि घरेलू और जंगली सुअरों के संपर्क में जो आएगा उसको ही फैलेंगे। पर कुछ जगह ऐसा देखा गया कि दूषित सामग्री के उपयोग से भी ये फैल सकते हैं। जो सुअरों का मांस खाएगा, कचरा वचरा उठाएगा, जो सुअरों के टच में है, तो उनको भी ये फैल गए थे। और या फिर ये संदूषित फाइटाइट्स जो होते हैं जैविक जीवाणुओं से फैल सकते हैं। जैसे कि बताया ना कि सुअरों के शरीर पर कुछ छोटी मोटी ईली तीलियां, सॉफ्ट टिक्स लगी रहती हैं गंदगी में, तो उनसे भी फैल सकते हैं, उन्हें ही संदूषित फाइटाइट्स कहते हैं। तो संदूषित फाइटाइट्स ऐसी वस्तु या सामग्री होती हैं जिनके संक्रमण की संभावना तेजी से हो जाती है। जैसे कि हो सकता है कि कपड़ों पर वो सॉफ्ट टिक्स लग गई हैं तो हो गया, किसी के बर्तन पर लग गई हैं तो हो गया। तो इस तरीके की चीजें यहां पर देखी जाती हैं। तो देखिए मानव पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। अफ्रीकन स्वाइन फीवर मानवों को प्रभावित नहीं करता है, मानवों में इसका कोई प्रसार नहीं होता है, तो डरने की कोई बात नहीं है। ठीक है, मानवों में इसका कोई प्रभाव नहीं होता, परंतु फिर भी कैसे इसके क्लिनिकल साइंस हम देखेंगे तो ये जो बीमारी के लक्षण जो हैं उसकी वजह से मृत्यु दर वायरस की क्षमता और सुअरों की प्रजाति के अनुसार भिन्न भिन्न हो सकती है। हो सकता है कि कोई सुअरों की प्रजाति शक्तिशाली है तो उसमें कम लोगों की मृत्यु हो रही है, और कोई सुअरों की प्रजाति ज्यादा शक्तिशाली है तो उनमें ज्यादा लोगों की मृत्यु हो रही है, ऐसा देखा जा सकता है। इसके लक्षणों में है बहुत तेज बुखार आना, सुअर डिप्रेशन में चले जाते हैं, सुअरों को भूख कम लगती है, त्वचा में रक्तस्राव होने लग जाता है, त्वचा इतनी लाल पड़ जाती है अंदर से, और सुअरों में गर्भपात भी होने लग जाता है। रोकथाम कैसे कर सकते हैं? अभी तक इसका कोई भी टीका नहीं बना है, तो बस यही है कि भौगोलिक वितरण करो, दूर दूर रखो, है ना, सुअरों को दूर दूर रखो, और जिन लोगों को, को बीमारी हो गई है उनको फटाफट मारो और अलग कर दो। बाकी कोई भी ऐसा उपचार इसका भी देखने को नहीं मिला है। अब बच्चों प्रीलिम्स में एक स्टेटमेंट, एक क्वेश्चन बन सकता है कि अफ्रीकन स्वाइन फीवर और क्लासिकल स्वाइन फीवर जो है इन दोनों में क्या समानता है और क्या अंतर है। तो ध्यान रखिएगा, अफ्रीकन स्वाइन फीवर जो होता है उसमें डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस की वजह से होता है और वह बड़े वायरस वाले जीनोम होते हैं, जबकि क्लासिकल स्वाइन फीवर सीएसएफ जो होता है यह छोटे आरएनए वायरस की वजह से होता है। ठीक है, ये रीजन ध्यान रखिएगा। और रही बात संचरण की, तो संचरण प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों ही तरीके से दोनों में हो सकता है। वह कोई आपके अफ्रीकन स्वाइन फीवर की कोई भी प्रभावी वैक्सीन नहीं बनी है, जबकि जो पुराने वाला क्लासिकल स्वाइन फीवर हुआ करता था उसकी वैक्सीन अवेलेबल है। तो अफ्रीकन स्वाइन फीवर की कोई भी वैक्सीन नहीं है, जबकि क्लासिकल स्वाइन फीवर की वैक्सीन अवेलेबल है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक पर आते हैं। अगला टॉपिक हमारा क्या है? हमारे पास है अंडमान का एक दुर्लभ पेड़ और उसका भारत सरकार कर रही है संरक्षण। ऐसा क्यों हो रहा है, तो चलो उसके बारे में बात कर ले। दक्षिणी अंडमान द्वीप के दुर्लभ ताड़ के पेड़ की बात यहां पर की जा रही है। तो बच्चों दक्षिणी अंडमान में, कहां पर? दक्षिणी अंडमान में एक बहुत ही दुर्लभ पॉम ट्री यानी कि ताड़ का पेड़ हमें मिला है। कहां मिला है? तो यहां पर Jawaharlal Nehru tropical botanical garden और रिसर्च इंस्टीट्यूट ने की मदद से इसे अब केरल में भी उगाया जा रहा है। जो दक्षिणी अंडमान में मिल रहा था उसे केरल में एक जगह है पलोदे, वहां पर इसे उगा रहे हैं। और इस पेड़ का, इस पाम ट्री का, इस ताड़ के पेड़ का साइंटिफिक नेम क्या है? पिनंगा अंडमानेसिस। क्या है? पिनंगा अंडमानेंसिस। और इसका एक रीजन है कि इसका नाम पिनंगा क्यों है। अंडमानेंसिस तो आपको पता है कि अंडमान में मिलता है, इसलिए इसका नाम अंडमानेंसिस कर दिया। एक टाइम तो ऐसा था कि ये पाम ट्री, ये ताड़ का पेड़ विलुप्त हो चुका था, ऐसा लगा था कि कहीं पर बचा ही नहीं है, पर फिर हमने थोड़ा सा संरक्षण किया और फिर यह इसे हम बचा सके। तो ये जो पाम ट्री है वह एरिका ताड़, एरिका पाम से संबंधित है और दक्षिण अंडमान में एक बहुत ही महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है। कई बार यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछा गया है कि माउंट हैरियट नेशनल पार्क कहाँ है, तो जो माउंट हैरियट नेशनल पार्क है वह कहां पर है हमारे, वो दक्षिण अंडमान में है। तो वहां पर लगभग 600 पौधे इसके पाए जाते हैं। तो कुछ इस तरीके का दिखता है यह दुर्लभ पॉम ट्री। तो ये क्या है? पिंग, पिनंगा अंडमानेंसिस, पिनंगा अंडमानेंसिस कुछ इस तरीके का आपको दिखाई देगा। तो बच्चों यहां पर भारतीय मुख्य भूमि पर हमारा जो ये अंडमान का पेड़ है यह जर्म प्लाज्म का भी संरक्षण करता है। जर्म प्लाज्म का मतलब क्या होता है? वो बेसिक बीज जो कि अगर ये कल को नष्ट भी हो जाए तो हम इसे वापस उगाकर पैदा कर पाए, तो उस लिए भी है। अब क्या हो रहा है कि मेनली ये नष्ट क्यों हो रहे हैं? क्योंकि अक्सर अंडमान में जलवायु परिवर्तन की वजह से प्राकृतिक आपदाएं आती रहती है, कभी चक्रवात आता है, कभी भीषण गर्मी पड़ती है, कभी बहुत अलग समस्याएं हो जाती हैं। तो जो मौसम है वो बहुत बदल रहा है और आजकल तो बरसात बहुत तेजी से होती है, बाढ़ आ जाती है या फिर कभी चक्रवात भी बहुत सारे आ रहे हैं, तो इस वजह से ये नष्ट हो रहे हैं। परंतु अगर ये नष्ट हो भी गए तो हमने इनके जर्म को संरक्षित रख रखा है जर्म प्लाज्म में, तो हम इसे वापस उगाने की कोशिश कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, पिनंगा अंडमानेंसिस जो है वह क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज है। एक बार तो ये विलुप्त हो गई थी, पर अब आईयूसीएन की लिस्ट में ये गंभीर रूप से संकटग्रस्त है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, जो कि एक एंडेमिक स्पीशीज भी है। एंडेमिक यानी कि स्थानिक स्पीशीज है, विश्व में केवल और केवल दक्षिण अंडमान में ही मिलेगी और कहीं नहीं मिलेगी। माना कि भारत सरकार अब इसे केरला में भी बना रही है, केरला में भी उगा रही है, बट यह स्थानिक प्रजाति है हमारे अंडमान की, it is endemic species. सबसे पहले 1934 में इतावली वनस्पति शास्त्री थे हमारे ऑरेरोडा बैस्की, इन्होंने इसका वर्णन किया था और कहा गया था कि उन्नीस सौ बानवे में यह विलुप्त है, कहीं पर भी नहीं बची है, बिल्कुल खत्म हो चुकी है, पर वापस इसे देखा गया। तो ये सारी चीजें हमारे यहां पर हमने इसकी देखी है। तो देखिए ताड़ के पेड़ को नाम हमने पिनंगा क्यों दिया है, तो देखिए यह नाम लिया गया है पेनांग सेलिया से। मलेशिया का एक राज्य है पिनांग, और वहां पर एक मूल यानी कि पुलाव पिनांग में से है, जिसका मतलब होता है अरेका नट का पाम का द्वीप। तो पुलाव पिनांग का मतलब होता है अरेका नट वाला पाम का पेड़, जो कि अरेका नट वाले द्वीप समूह पर हमें मिलता है। तो इस तरीके का यह यहां मिलता था, इसीलिए इसका नाम पिनंगा रखा गया है। ठीक है, तो ये रीजन है। अब देखिए बात यह है कि आप कैसे इसको संरक्षित रखोगे। तो देखिए पेड़ बुरी तरीके से नष्ट होते जाते हैं और हमारे पास हमने पर्यावरण में पढ़ा है कि हम दो प्रकार से वन्य जीव और वनस्पति को संरक्षित रख सकते हैं। कौन कौन से दो प्रकार हैं जिससे हम संरक्षित रख सकते हैं? एक तो सिंपल सी बात है कि तुम्हारी जिस जगह पेड़ उग रहा है उस जगह संरक्षित रख लो, और एक भाई कि हमें लगा कि वहां पर संरक्षित नहीं रख सकते तो उठाकर किसी लैब में ले आओ और संरक्षित रख लो। यानी कि एक तो उसी जगह संरक्षित रखा जाए जहां पर वो प्राकृतिक रूप से पैदा होती है, तो ऐसे संरक्षण को कहते हैं स्व स्थानीय संरक्षण, इन सिटू कंजर्वेशन। इसमें क्या होता है, पौधों और प्राणियों को उनके प्राकृतिक वास स्थान अथवा सुरक्षित क्षेत्रों में ही संरक्षित रखा जाता है। जैसे कि कोई स्थानिक वनस्पति है, हमारे जैसलमेर की है तो वहीं संरक्षित रखो, हो गया इन सिटू। अब मैं जैसलमेर की जगह से बेंगलोर ले जाकर संरक्षित करूं तो फिर वो इन सिटू नहीं होगा, वो होगा एक्स सिटू, यानी कि गैर स्थानिक संरक्षण। यानी कि अगर कोई भी वनस्पति और जीव मूल वातावरण से अलग स्थान पर संरक्षित किए जाते हैं तो उसे एक्स सिटू कंजर्वेशन, पर स्थानीय या गैर स्थानिक संरक्षण कहा जाता है। उदाहरण है गैर स्थानीय संरक्षण के, जैसे कि हमारा शेर मिल रहा था गुजरात के जंगलों में, उसको ले जाके मैंने मैसूर के चिड़ियाघर में रख दिया। हमारे कोई जीव मिल रहा था मुझे दक्षिण अमेरिका में, उठा के मैं मैसूर ले आया उसको। असम में मिल रहा था गेंडा, उसको उठा के मैं मैसूर के चिड़ियाघर में ले गया, तो वो क्या हो गया, पर स्थानीय कंजर्वेशन। तो यानी कि चिड़ियाघर, नेशनल आपके उद्यान, नर्सरी, जीन पूल, ये सब क्या है, जर्म बैंक, सीड बैंक, ये सब क्या है, पर स्थानीय कंजर्वेशन है। जबकि हमारे स्वस्थानीय कंजर्वेशन कहाँ आते हैं, जैसे कि वन्यजीव अभ्यारण्य, वहीं घूम रहे थे वहीं संरक्षित रखने लग गए, तो उसे जैसे बायोस्फीयर रिजर्व, वहीं घूम रहे थे वहीं संरक्षित रखा, तो स्वस्थानीय कंजर्वेशन कहलाता है। तो ध्यान रखिएगा ये प्रीलिम्स में आ चुका है, यूपीएससी प्रीलिम्स में आ चुका है हमारा कि निम्नलिखित में से गैर गैर स्थानिक संरक्षण एक्स सिटू कंजर्वेशन की क्या क्या विधियां हैं। तो कौन कौन सी विधियां हैं? बोटेनिकल गार्डन, वनस्पति उद्यान बना लिए, सारे अच्छे अच्छे पेड़ पौधों को ले जाकर एक पार्क में सजा दिया। या फिर जूलॉजिकल गार्डन, सारे जीवों के सीड्स लिए एक जगह अलग से बनाने लग गए, तो वो हो गया जूलॉजिकल गार्डन। या फिर हो सकता है किसी भी जीन का संरक्षण करना, पराग या बीज का संरक्षण करना, तो हम सीड बैंक ये सब बना सकते हैं। या फिर कोई जीव है उसकी एक कोशिका को हम परिवर्धित कर रहे हैं, जिसे कहते हैं टिश्यू कल्चर।
तो टिश्यू कल्चर में भी एक्सिटू कंजर्वेशन होता है और डीएनए के बैंक में भी एक्सिटू कंजर्वेशन होता है। तो ये सब क्या है हमारे पास, एक्सिटू कंजर्वेशन के उदाहरण है। तो ध्यान रखिएगा, स्वस्थानीय या इंसिटू कंजर्वेशन यानी कि जहां का जीव है वहीं उसको संरक्षित रखो, और परस्थानीय या एक्सिटू कंजर्वेशन यानी जहां का जीव है उसको दूसरी जगह लेकर जाओ और फिर संरक्षित रखो। तो ये दोनों के अंदर हो जाएंगे। तो देखिए जीन बैंक के द्वारा हम इस दुर्लभ ताड़ के पेड़ को जर्म प्लाज्म के माध्यम से हम इसे संरक्षित रख रहे हैं, यानी कि इसके जो जीन हैं उसे हम संरक्षित रख रहे हैं। तो कैसे कर रहे हैं? तो जीन बैंकों में क्या होता है, आनुवांशिक संसाधनों का जीन बनाए जाते हैं और उनको बीज बैंकों द्वारा, सीड बैंकों द्वारा संरक्षित रखा जाता है। तो जो भी हमारे इस दुर्लभ ताड़ के पेड़ पिनंगा अंडमानेंसिस जो है, जो ये ताड़ का पेड़ पाम ट्री है, इसके जीन को हम सीड बैंक के माध्यम से, जर्म प्लाज्म के माध्यम से रखेंगे। कौन रख रहा है इसे? राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन bureau, the national bureau of plant genetic resources, NBPGR, New Delhi में स्थित है। वह एक पूरा का पूरा जीन पूल बना रहा है और इसे विकसित करेगा। तो ये सारी चीजें की जा रही हैं। तो जो राष्ट्रीय पशु आनुवांशिक संसाधन ब्यूरो है वह एनिमल्स को रखेगा। तो इस तरीके से दो ब्यूरो हैं, एक तो है प्लांट वनस्पतियों के लिए प्लांट जेनेटिक रिसोर्सेज ब्यूरो और एक है आपके पशुओं के लिए एनिमल जेनेटिक रिसोर्सेज ब्यूरो, तो वो पशुओं को रखता है। और ऐसे ही मछलियों के लिए भी एक है, मछलियों के लिए है राष्ट्रीय मत्स्य आनुवांशिक संसाधन ब्यूरो जो कि हमारे लखनऊ में है। तो ध्यान रखिएगा, वनस्पति वाला है दिल्ली में, पशुओं वाला है करनाल हरियाणा में, और मत्स्य वाला है हमारा लखनऊ के अंदर। तो ये तीन अलग-अलग हमारे क्षेत्र हैं जहां पर जीन बैंकों के माध्यम से रखा जा रहा है। अब ये जो ताड़ का पेड़ है वो दिल्ली में संरक्षित किया जा रहा है। अब देखिए इसका फायदा क्या है, क्यों हम ऐसा कर रहे हैं? क्योंकि देखिए हम रोक नहीं सकते कि चक्रवातों को रोक लें, हम नहीं कर सकते कि प्राकृतिक आपदा को रोक लें, तो हम यही तो कर सकते हैं ना कि चलो जो इनके जो बीज है उन्हें संरक्षित रख ले। तो जब हमें प्रजातियों को लंबे जीवन काल तक और प्रजनन गतिविधियों के लिए नया स्थान देना होता है जहां पर वो पैदा हो सके, क्योंकि अब अंडमान में तो हो सकता है कि जलवायु परिवर्तन होंगे, प्राकृतिक आपदाएं ज्यादा से ज्यादा आएंगी, तो बेचारे बच नहीं पाएंगे। तो इसीलिए उन प्रजातियों को अब हम लंबा जीवन काल देने के लिए और प्रजनन गतिविधियों के लिए स्थान देने के लिए परस्थानीय या एक्सिटू कंजर्वेशन करते हैं। इसमें क्या होता है, आनुवांशिक तकनीकों का उपयोग होता है। तो हो सकता है कि कोई पेड़ आज जिंदा नहीं है पर भविष्य में कभी बना लिया जाए, तो वर्षों तक एवं दशकों तक भी हम संरक्षित रख सकते हैं।
जीवों की प्रजातियों को फिर से वन में स्थानांतरित किया जा सकता है कि कल को हो सकता है कि अंडमान जैसी स्थिति किसी और द्वीप समूह की हो जाए तो हम वापस वहां पर उसे जहां चाहें वहां पर स्थानांतरित कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हम इसमें कर सकते हैं। तो देखिए अब मेन रीजन क्यों हम इसकी तरफ ज्यादा बढ़ रहे हैं, तो जलवायु परिवर्तन की वजह से बढ़ना पड़ रहा है, क्योंकि अभी हमारे पारिस्थितिकी तंत्र और जलवायु परिवर्तन के प्रति सुभेद्य हैं, आसानी से वल्नरेबल हैं। हमारे सभी पारिस्थितिकी तंत्र काफी परेशान हो रहे हैं जलवायु परिवर्तन की वजह से, खासकर जो तटीय भाग है, क्योंकि बर्फ बहुत तेजी से पिघल रही है, ग्लोबल वार्मिंग बहुत तेजी से हो रहा है, समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है, असामयिक वर्षा हो रही है, वर्षा का टाइम पीरियड कम हो गया है और वर्षा की तीव्रता ज्यादा हो गई है, तो बाढ़ आ जाती है, झंझावाती वर्षा हो जाती है, बहुत तेजी से आंधियां चलने लग जाती है, तूफान आ जाते हैं। तो इसीलिए खासकर जो समुद्र तटीय क्षेत्र है और समुद्र तटीय वन जो हैं वो आसानी से सुभेद्य हैं, वल्नरेबल हैं, इसीलिए कई वैश्विक प्रजातियां खतरे में हैं और आवासों का जो वितरण है वो भी बहुत तेजी से बदल रहा है। इसीलिए एक्सिटू कंजर्वेशन जरूरी हो गया है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन में वृद्धि हो रही है, निवास स्थान का विखंडन हो रहा है और प्रजातियों की जो अनुकूलन क्षमता है, क्योंकि पहले प्रजातियां क्या करती थी, जैसे जैसे मौसम बदलता था उसके अनुसार अपने आप बदलने लग जाती थी, पर अब प्रजातियां अपने आप नहीं बदल रही हैं और उनकी अनुकूलन क्षमता कम हो गई है। पहले ऐसा होता था कि हमें टाइम पीरियड मिलता था कि चलो गर्मी बढ़ रही है तो प्रजातियां भी गर्मी में रहना सीख जाती थी, अब नहीं हो पाता क्योंकि उनकी अनुकूलन क्षमता कम हो गई है। जब मानव की सहन शक्ति कम हो गई है तो प्रजातियों की भी कम होगी ना, हम सहन ही नहीं कर पाते चीजों को, तो ये भी सहन नहीं कर पा रही और फटाफट मरती जा रही है। तो ये सारी चीजें हो रही हैं। तो प्रजातियों के संरक्षण के लिए अब मानव को अपनी भूमिका बढ़ानी होगी, परंतु यह सभी को पता है कि अगर प्रकृति को संरक्षित करना है तो प्रकृति को उसके हाल पर छोड़ दो, वह संरक्षित कर लेगी। इसीलिए कहा जाता है कि एक्सिटू कंजर्वेशन, गैर स्थानिक प्रजातीय संरक्षण की भी अपनी चुनौतियां हैं, क्योंकि देखिए चिड़ियाघरों में जानवरों का व्यवहार क्या होगा, लगातार प्रभावित होगा। माना कि हम सोच रहे हैं कि चिड़ियाघरों में रखकर जानवरों को संरक्षित कर रहे हैं, पर भैया किसी को भी नुमाइश करना पसंद नहीं होता है। चिड़ियाघर के अंदर कभी ये ये आएगा, कभी कोई गवार लड़का भी आ सकता है जो चिड़ियाओं के ऊपर, पक्ष पशुओं के ऊपर पत्थर फेंके, उल्टी सीधी चीजें खिला दे, तो उनसे भी उनको नुकसान हो सकता है। तो जानवरों के व्यवहार तेजी से बदल रहे हैं, उनकी प्रतिक्रियाएं बदल रही हैं, क्योंकि कई लोग जो आते हैं वह कुछ हिंसक व्यवहार भी कर सकते हैं और कई नुकसान भी हो सकते हैं। साथ साथ हमारे जो गैर स्थानिक संरक्षण विधियां हैं, वह दीर्घकालिक अस्तित्व के लिए तो लाभदायक हो सकती हैं, परंतु जलवायु परिवर्तन के दौरान जीवों का प्रजनन और उन्हें अपनी जगह पर पुनर्स्थापित करना एक चुनौती है। आसानी से वह अपनी जगह पर वापस पुनर्स्थापित नहीं होते और वापस प्रजनन भी नहीं हो सकता। तो ये कई चीजें भी हमें देखने को मिली हैं। तो ये सारी समस्याएं भी हैं हमारे गैर स्थानिक कंजर्वेशन में। चलिए दोस्तों अगले एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर चलते हैं जो कि है विश्व डुगोंग दिवस। डुगोंग पर पहले भी यूपीएससी में काफी क्वेश्चन आए हैं, आगे भी आ सकते हैं, तो उसे ध्यान रखिएगा। तो बच्चा यहां पर बात करते हैं विश्व डुगोंग दिवस की। क्या किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा है क्या? क्लास का डेली टाइम क्या है बेटा? 10 बजे। हाँ वैसे एक बच्चे ने रिप्लाई कर दिया, चलिए वेरी गुड। किसने रिप्लाई किया है? मेरे प्यारे पापा, चलो नाम भी अच्छा है इनका, है ना। तो बिल्कुल डेली 10 बजे आपकी क्लास होती है, डेली रात को 10 बजे, ठीक है, 10 पीएम हम बचाएंगे प्रकृति को। तो देखिए यहां पर विश्व डुगोंग दिवस कब मनाया जाता है? 28 मई को। हर साल 28 मई को विश्व डुगोंग दिवस मनाया जाता है। डुगोंग यानी कि समुद्री गाय, इसे सी काओ भी कहते हैं, क्योंकि समुद्र में रहकर, मछलियों के बीच में रहकर कोई वेजिटेरियन हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। सोचो कोई बंगाल में रह रहा है और मछली नहीं खाता, तो इसीलिए यह है sea cow, it is a vegetarian, ये फाइटोप्लैंक्टन्स खा के रहती है। तो ये समुद्री गाय है और भारतीय जल क्षेत्र में इसके संरक्षण के प्रयासों में कमी आ रही है और उसकी वजह से बेचारी ये समुद्री गाय मरती जा रही है। क्योंकि डुगोंग क्या है, वर्तमान में समुद्री कछुए, समुद्री घोड़े, समुद्री खीरे के समान संकट का सामना कर रही है। जिस तरीके से आपके सी टर्टल्स मरते जा रहे हैं, सी हॉर्सेज नष्ट हो गए हैं और सी कुकम्बर्स तो देखने को भी नहीं मिलते, वैसे ही डुगोंग भी मर रही है। जबकि डुगोंग क्या है, हमारे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की अनुसूची 1 में है, तो इसे दर्जा तो ऐसा दिया गया है कि सबसे ज्यादा इसकी रक्षा हम ही कर रहे हैं, क्योंकि अनुसूची 1 में जो भी आता है वह बहुत ज्यादा संरक्षण को प्राप्त करता है, पर बेचारे फिर भी मरते जा रहे हैं। तो केवल अनुसूची में डालने से काम नहीं चलेगा, इस पर काम करना पड़ेगा। तो 28 मई को इस पर चर्चा हुई। तो पहली बात तो ये समझ लो कि आखिर कहां-कहां मिलती है यह समुद्री गाय। तो देखिए एक सर्वे हुआ और सर्वे में हमें पता चला कि अब केवल और केवल 250 डुगोंग ही बचे हैं। और कहां बचे हैं, तो ये केवल हमें मिलते हैं मन्नार की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार में, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में और कच्छ की खाड़ी में। तो याद रखिएगा केवल तीन क्षेत्रों पे ही ये समुद्री गाय मिलती है, कच्छ की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। याद रखना आसान है, मन्नार की खाड़ी, दो तो खाड़ी है और एक द्वीप समूह, क्योंकि अंडमान निकोबार ऐसी चीज है सब कुछ मिल जाता है वहां पर, कुछ नहीं बचता, सब कुछ वहां पर मिल जाता है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, कच्छ की खाड़ी और गल्फ ऑफ मन्नार। तो यह क्या है, एकमात्र शाकाहारी स्तनधारी है जो कि अपने पूरे जीवन के लिए समुद्र पर निर्भर रहता है और कुल सैंतीस देशों में ये पाया जाता है। सैंतीस देश, वो भी कहां कहां के, उष्णकटिबंधीय, उपोष्णकटिबंधीय और जो द्वीपीय देश होते हैं, आइलैंड कंट्रीज जो हैं, कहां कहां की, ट्रॉपिकल एरियाज की और टेम्परेट एरियाज की। तो टोटल सैंतीस देशों में मिलता है और भारत के अंदर gulf of Mannar, gulf of Cambay, आपके कच्छ की खाड़ी, गल्फ ऑफ कच्छ और हमारे अंडमान निकोबार आइलैंड पे ये मिलता है। शाकाहारी स्तनधारी है और एकमात्र स्तनधारी है, इसीलिए इसे समुद्री गाय कहा जाता है। और यह इसकी संख्या बहुत तेजी से कम होती जा रही है और इससे पूरी खाद्य श्रृंखलाएं भी प्रभावित होंगी। देखो बच्चों क्या होता है, हर किसी जीव का अपना खुद का इकोलॉजिकल निशे होता है, इकोलॉजिकल निकेत होता है, पर्यावरणीय निकेत होता है, पारिस्थितिकीय निकेत होता है। इकोलॉजिकल निशे या पारिस्थितिकीय निकेत क्या होता है, कोई भी जीव है उसकी अपनी एक फंक्शनल कैपेसिटी है। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर सोच के देखो, ब्रह्मांड में सारे गिद्ध खत्म हो जाए तो गिद्ध क्या होते हैं, प्रकृति के सफाई कर्मी होते हैं, ये स्कैवेंजर्स होते हैं, जितने भी मृत शरीर होते हैं, लाशें होती हैं, उसे खाकर साफ करते हैं। अगर ये नष्ट हो जाएंगे तो प्रकृति में क्या होगा, लाशें ही लाशें फैल जाएंगी, तो पूरी प्रकृति नुकसान में आएगी नहीं आएगी। तो वैसे ही हर किसी जीव की अपनी खुद की प्रकृति में एक काम होता है, उसे बोलते हैं फंक्शनल फोरमैनशिप। तो ऐसे ही हर किसी जीव का अपना खुद की एक जीव की एक कार्यात्मक इकाई होती है, खुद की एक फंक्शनल यूनिट होती है और उसे कहा जाता है पारिस्थितिकीय निकेत, इकोलॉजिकल निशे। तो ऐसे ही डुगोंग की भी समुद्री परितंत्र के अंदर एक फंक्शनल यूनिट होती है, खुद का एक काम होता है। जैसे कि ये शाकाहारी है। अब देखो समुद्र में अक्सर जीव क्या होते हैं, शाकाहारी होते नहीं है, तो जो आपके फाइटोप्लैंक्टन्स हैं उन्हें कौन खाएगा? अगर वो बहुत ज्यादा हो गए तो सारा प्रकाश संश्लेषण वो कर लेंगे, ऑक्सीजन को सारा वो ले लेंगे, तो बेचारे जीव मरेंगे नहीं मरेंगे। शैवाल सोच लो बहुत सारे हो गए तो बेचारी मछलियों के सांस लेने के लिए ऑक्सीजन ही नहीं बचेगी।
तो मृत क्षेत्र बन जाएंगे। इसीलिए अगर यह डुगोंग खत्म हो गए तो पूरी खाद्य श्रृंखला प्रभावित होगी, कई सारी मछलियों को, कई सारे समुद्री जीवों को भीषण संकट का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इनका जो फंक्शनल वर्क है वो कौन करेगा, इनका जो इकोलॉजिकल निशे है, इनकी जो कार्यात्मक इकाई है, उसको कोई भी नहीं कर पाएगा, तो पूरी खाद्य श्रृंखला प्रभावित हो जाएगी। तो ये सबसे बड़ा रीजन है, अगर डुगोंग मर गई तो मान लो समुद्री तंत्र की शामत आ गई, तो इसे बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों मर रही है ये, ऐसा क्या रीजन है जिसके पीछे डुगोंग इतनी कम होती जा रही है? पहला रीजन ये है, एक स्तनधारी समुद्री प्रजाति, और जब इसका बच्चा पैदा होता है तो लगभग 12 से 14 महीने लगते हैं। टोटल एक साल या सवा साल के अंदर एक बेबी इसको होता है, और हर शिशु कम से कम आपके 3 से 7 वर्षों के अंदर होता है। यानी कि एक बेटा बेटी, एक डुगोंग अभी पैदा हो गया तो अगले 3 से 7 वर्ष बाद दूसरा पैदा होगा। तो पहली बात तो यह है कि बच्चा पैदा करने में ही बहुत टाइम लग रहा है और उसमें भी अंतराल है। नेचुरली इनको कोई कॉन्डोम, कोई कॉन्ट्रासेप्टिव पिल खाने की जरूरत नहीं है, नेचुरली 3 से 7 साल बाद ही दूसरा होगा। तो भैया इनकी संख्या बहुत तेजी से नहीं बढ़ पाएगी, बहुत धीरे धीरे बढ़ेगी। तो पहली प्रॉब्लम तो ये है। दूसरी बात, इनके भोजन के लिए ये निर्भर करते हैं समुद्री घास फाइटोप्लैंक्टन पर। और सोच के देखो, ये समुद्री गाय है और गाय क्या करती है, घास खाती है, तो ये समुद्र की घास खाती है, फाइटोप्लैंक्टन्स खाती है, और थोड़ा बहुत भी नहीं खाती, ये एक दिन में 40 किलोग्राम समुद्री घास खा सकती है। अब बताओ इतनी घास मैं लेके कहां से आऊंगा? एक दिन में भाई एक ही डुगोंग 40-40 किलो समुद्री घास खा लेगी, इवन घंटों तक ये खाना ही खाती रहती है, 5-5 घंटे तक खाना खाती रहती है। अब सोच के देखो इतनी सारी समुद्री घास कहां से आएगी, और समुद्री घास तो कम होती जा रही है। तो यही एक मेन रीजन है कि इसके खाने के लिए समुद्री घास है ही नहीं और यह मर रही है। तो ये एक समस्या है। और क्या हो रहा है, हमारे मछुआरे, इनको तो जो मिल जाए वो उठा ले जाएंगे। तो तमिलनाडु, गुजरात और अंडमान में डुगोंग का मांस 1000 रुपए किलो बिकता है, इसलिए मछुआरे क्या कर रहे हैं, 1000 रुपए किलो के चक्कर में कई लोगों को मार रहे हैं। इसीलिए मछुआरे कहते हैं कि गलती से कभी कोई एक डुगोंग मिल गई मतलब महीने भर की कमाई हो गई, क्योंकि एक डुगोंग कम से कम 50-60 किलो की तो होगी होगी, तो अच्छी खासी कमाई हो जाती है। बाकी डिपेंड करता है कि डुगोंग की साइज क्या है, पर कम से कम तुम 25-30 किलो तो मान ही लो। तो इसीलिए एक भी डुगोंग मिल गई तो महीने भर की मुक्ति मिल गई हर किसी मछुआरे को। तो इसीलिए डुगोंग की काफी डिमांड है।
तो इसीलिए भी लोग इसे मार देते हैं। तो देखिए और भी कई मानव गतिविधियां हैं जिसकी वजह से मर रही हैं। समुद्रों के अंदर हम दिन प्रतिदिन प्लास्टिक छोड़ते रहते हैं। बेचारी इस डुगोंग को क्या पता कि ये प्लास्टिक खा रही है, समुद्री घास खा लेती है, सांस लेने में प्रॉब्लम आती है, मर जाती है। तो देखिए मानव जनित कारणों की वजह से पहला तो आवास का विनाश हो रहा है, दूसरा जल प्रदूषण हम थोक के भाव बढ़ा रहे हैं, कभी हानिकारक अपशिष्ट समुद्रों में छोड़ देते हैं तो बेचारी मर जाती है। मछुआरे, हमारे भारत ने सोच रखा है कि हम विश्व के दूसरे सबसे बड़े मत्स्य उत्पादक देश हैं। हमारे यहाँ पर जो फिशरीज प्रोडक्शन होता है वो वर्ल्ड में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा होता है। तो चलो क्यों ना खूब सारी मछलियां गतिविधियों में बढ़ा दें, तो फिर बेचारी मछलियां यहाँ पर मर जाती हैं, तो ये एक समस्या हो जाता है। जहाजों के आने जाने से भी बेचारी कट कट के मर रही हैं, ये अवैध शिकार की वजह से भी लगातार मर रही हैं, और पर्यटन, पर्यटन की वजह से भी इनको हानि हो रही है। तो ये सारी मानव जनित गतिविधियां हैं जिसकी वजह से डुगोंग मरती जा रही है और इसे हमें बचाना जरूरी है। तो संरक्षण के लिए हमने क्या किया है, हमारा W I I wild life protection जो है वह तमिलनाडु, गुजरात और अंडमान में स्थानीय मछुआरों के बीच डुगोंग संरक्षण के लिए जागरूकता शिविर चला रहा है और फरवरी 2020 तक गुजरात के गांधीनगर में वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण के लिए जो सी एम एस है, सी एम एस यानी बॉन कन्वेंशन, जो कि प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण के लिए एक शीर्ष निर्णय निर्मात्री निकाय कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी COP 13 का आयोजन भी किया। गुजरात गांधीनगर में नहीं हुई थी क्या अभी सीओपी? तो सीओपी हुई थी आपके बॉन कन्वेंशन की, उसमें भी इसके संरक्षण की बात की गई। और भारत सरकार ने 1983 से ही सीएमएस का हम हस्ताक्षरकर्ता तो बन ही गए हैं, और भारत ने प्रवासी पशुओं के अंदर प्रवासी वन्य जीवों में साइबेरियन क्रेन, मरीन टर्टल यानी समुद्री कछुए, डुगोंग को 2008 में, रैप्टर को 2016 में संरक्षित किया है। तो ध्यान रखिएगा, बॉन कन्वेंशन ने भारत ने में साइन कर रखे हैं बॉन कन्वेंशन सीएमएस पर, और उसमें कहा है कि साइबेरियन क्रेन, डुगोंग, समुद्री कछुए और रैप्टर, इन चार चीजों को हम संरक्षित रखेंगे और इनका नुकसान नहीं होने देंगे। माना कि नुकसान हो रहा है बट हमने हस्ताक्षर किए हैं। तो ये सारी चीजें की गई हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई आपकी किसकी, डुगोंग की। अब बच्चों यहां पर एक और चीज की बात करते हैं, ड्रैगन फ्लाई। ड्रैगन फ्लाई तो पता ही होगा, जीओटी देखते हो क्या, गेम ऑफ थ्रोन्स, उसके अंदर नहीं देखा तो बहुत पूरे वर्ल्ड का बहुत फेमस वेब सीरीज है जीओटी गेम ऑफ थ्रोन्स, जिसके अंदर क्या होता है, एक महिला होती है, उसके बच्चे ड्रैगन होते हैं, मतलब ऑब्वियसली उसके बच्चे नहीं होते बट हाँ उनको बड़ा करती है। तो ड्रैगन डायनासोर तो मर चुके हैं, पर हमारे पास एक ऐसी मधुमक्खी है जो कि ड्रैगन जैसी दिखती है, इसीलिए उसका नाम क्या है, ड्रैगन फ्लाई। तो देखो कुछ इस तरीके की है ये मधुमक्खी, देखने में ऐसा लगता है कि यह ड्रैगन जैसी है, कि मुंह से आग उगलेगी, इसीलिए नाम रख दिया ड्रैगन फ्लाई, पर हकीकत में कोई आग वाग नहीं उगलती है। तो देखिए जनरल ऑफ थ्रेटेड टैक्सा, यहां पर एक जनरल है थ्रेटेड टैक्सा, उसमें ऐसे जानवरों को रखा जाता है जो कि बिल्कुल विलुप्त हो चुके हैं, बहुत ही दुर्लभ है। तो उसमें एक शोध आया और उन्होंने कहा सोसाइटीज फॉर ऑडोनेट स्टडीज के अंदर, केरल के वैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा कि ड्रैगन फ्लाई में जिनेंड्रोमॉर्फिस नामक एक बहुत ही दुर्लभ जैविक घटना को देखा गया है। ड्रैगन फ्लाइज के अंदर, यानी कि ड्रैगन के आकार की जो मक्खियां हैं उनमें एक अजीब सी बहुत ही दुर्लभ जैविक घटना हुई है और उस घटना का नाम है जिनेंड्रोमॉर्फिज्म। क्या है आपके जिनेंड्रोमॉर्फिज्म? यह जो घटना है वह त्रिशूर केरल में कोल वेटलैंड जो है, कोल आर्द्र भूमि जो है, वहां पर देखा गया है। यहां पर देखा गया कि जो ड्रैगन फ्लाई का शरीर था उसका आधा हिस्सा तो लाल हो गया है और आधा पीला। अब बताओ जिनेंड्रोमॉर्फिज्म में अजीब सी घटना हुई, आधा लाल आधा पीला। कोई पेंट थोड़ी चल रहा है यहाँ पे कि चलो एक रेड कर दो एक पीला कर दो, डिजाइन बनाएंगे, टेक्सचर बनाएंगे, है ना, तो वो नहीं होना चाहिए। पर अजीब सी घटना है, दिख गई तो दिख गई, अब क्या करें, प्रकृति में कुछ भी हो सकता है। तो बेचारी ये मक्खी क्या हो गई, आधी लाल आधी पीली हो गई। तो थोड़ा सा ड्रैगन फ्लाई के बारे में जान लो क्या है ड्रैगन फ्लाई क्या है। यह ड्रैगन फ्लाई ऑडोनाटा गण की है। जैसे तुम्हारे गोत्र होते हैं ना, वैसे इनके गण होते हैं, इनके ऑर्डर होते हैं। जैसे हमारा गोत्र है कश्यप, तुम्हारा कुछ और हो सकता है, किसी का कुछ और हो सकता है। तो वैसे ही ऑडोनेटा इनका क्या है, गण है, ऑर्डर है। इनका वर्ग है, क्लास है कीट वर्ग। जैसे हमारा वर्ग क्या होता है, middle class, lower middle class, upper middle class. अब बताओ जो खुद मिडिल क्लास है उसमें लोअर अपर की क्या जरूरत है, पर लोग बनाते हैं ऐसे, कोई हाई क्लास कोई लोअर क्लास, ऐसे होता है ना। वैसे ही इनका क्लास क्या है, कीट वर्ग, कि यह कीट पतंगों वाले क्लास में आ जाते हैं। तो देखिए ये पारिस्थितिकी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये क्या है, बायो इंडिकेटर्स है। बच्चा ये ध्यान रखिएगा कि बायो इंडिकेटर्स क्या होते हैं। इंडिकेटर का काम क्या है, सूचना देना, इंफॉर्मेशन देना। जो जैविक परिवर्तनों की सूचना देते हैं उन्हें बायो इंडिकेटर्स या जैव संकेतक कहा जाता है। तो ड्रैगन फ्लाई एक बहुत ही अच्छे बायो इंडिकेटर्स हैं।
जैसे कि कभी भूकंप आता है तो चूहे सबसे पहले भागते हैं। क्यों भागते हैं? क्योंकि उन्हें इंडिकेशन हो जाता है। तो अगर कोई भी उत्परिवर्तन हो रहा होगा, कहीं पर भी जैविक प्रणालियों में कुछ भी परिवर्तन हो रहा होगा, तो उसे सबसे पहले ये बायो इंडिकेटर्स बता देंगे। तो वो चीज हमें यहां पर देखने को मिलती है। तो यहां पर जो नर ड्रैगन फ्लाई है, इसके सिर, वक्ष, पेट और पैरों सहित शरीर के लगभग सभी हिस्से लाल रंग के कोलोरेटिन इसमें पाया जाता है, जबकि मादा ड्रैगन फ्लाई के अंदर भूरे रंग के वक्ष, पैरों के साथ हल्के पीले रंग होते हैं। तो मेनली पहले क्या होता था कि आदमी इनका लाल होता था और महिलाएं पीले रंग की होती थी, पर अब कुछ अलग ही हो गया, आधा पीला आधा लाल। तो ये अजीब अजीब घटनाएं हमें यहां पर देखने को मिल रही है। तो यहां पर प्रीलिम्स में से एक क्वेश्चन आ सकता है आपका कि निम्नलिखित कथनों में से जिनेंड्रोमॉर्फिज्म को कौन सा कथन सही प्रकार से वर्णित कर रहा है। तो आपको पता होना चाहिए कि आखिर जिनेंड्रोमॉर्फिज्म क्या होता है जिसकी वजह से इनका शरीर आधा लाल और आधा पीला हो गया है। तो जिनेंड्रोमॉर्फिज्म क्या है? जीवों में पाई जाने वाली एक विशेषता है जिसमें एक ही जीव में नर और मादा के ऊतक तथा अन्य विशेषताएं पाई जाती है। यानी कि मिक्सचर हो गया, कुछ गुण महिलाओं के आ गए, कुछ गुण आपके पुरुषों के आ गए, और उसी परिघटना को जिनेंड्रोमॉर्फिज्म कहते हैं। लाल रंग यहां पर क्या आ गया? नर से आ गया, और हल्का पीला रंग महिलाओं से आ गया, और हो गया जिनेंड्रोमॉर्फिज्म। तो इस तरीके के जीवों को स्त्री रोग यानी कि आपके गिनेंड्रोमॉर्फिज्म कहा जाता है। यह है दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, गायनी यानी कि मादा, एनर यानी कि नर, और मॉर्फ यानी कि रूप, यानी कि एक ऐसा प्रक्रिया जिसमें नर और मादा दोनों के ही गुण मिल जाते हैं, उसको जिनेंड्रोमॉर्फिज्म कहा जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जिनेंड्रोमॉर्फिज्म क्या है, क्यों यह न्यूज में रहा है। तो देखिए यहां पर क्या होता है, जनरली कई आनुवांशिक त्रुटियां होती हैं, उसकी वजह से आनुवांशिक उत्परिवर्तन होने लग जाते हैं, जिसके कारण यह चेंजेस हो रहे हैं। और कभी-कभार क्या होता है कि डीएनए में कमी हो जाती है, गुणसूत्री विभाजन में कमी हो जाती है, या फिर गुणसूत्र जिस तरीके से बंटने चाहिए थे वो नहीं बंटते हैं, तो गुणसूत्रों में अनियमितीकरण की वजह से भी ये हो जाता है। तो ये सारी चीजें देखी गई हैं। तो अब हमारे लिए क्यों ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखो ये क्या है, ड्रैगन फ्लाई एक बायो इंडिकेटर है। तो ये बता रही है कि भविष्य में जीव जंतुओं में कुछ ऐसी घटनाएं देखने को जरूर मिलेंगी जिसके अंदर जिनेंड्रोमॉर्फिज्म होता है।
हो सकता है कि भविष्य में वन्य जीवों में कुछ ऐसी घटनाएं मिले जिसकी वजह से कुछ ऐसे नए जीव उत्पन्न होंगे जिनमें नर और मादा के दोनों के ही गुण आ जाएंगे। तो ये चीज हमारे लिए समझने लायक है। तो क्या है, जीवों पर पर्यावरणीय कारकों का प्रभाव किस तरीके से पड़ेगा वो हम समझ पाएंगे। खासकर पारिस्थितिकी उद्विकास यानी कि उद्विकास यानी कि पारिस्थितिकी में वन्य जीवों का विकास कैसे होगा, इवोल्यूशन कैसे होगा, उसे हम समझ पाएंगे। और साथ साथ आनुवांशिक विविधताओं को भी खोजने में मदद मिलेगी। तो यह सब चीजों में हमें मदद मिलेगी, ये सब चीज, इन सब चीजों के लिए ये यूजफुल होगा। तो ये सारे फायदे हमें ड्रैगन फ्लाई की इस घटना से देखने को मिलते हैं। साथ साथ थोड़ी सी बात कर लेते हैं कोल वेटलैंड की, जिस जहां पर यह घटना हुई। तो त्रिशूर जिले के केरल में मिलता है हमें कोल वेटलैंड। क्यों फेमस है कोल वेटलैंड, कोल आर्द्र भूमि? देखो बच्चों, मैं आपको कई बार बता चुका हूं, आर्द्र भूमियां होती हैं इकोटोन। इकोटोन किसे कहते हैं? जहां पर दो पारिस्थितिकीय तंत्र मिलते हैं, जैसे कि स्थल मंडल और जलमंडल मिल गया, भूमि नमी वाली हो गई, बन गई आर्द्र भूमि। और आर्द्र भूमियां क्यों जरूरी होती हैं? It is a biological supermarket. जैसे किसी भी मॉल में तुम जाते हो, सुपरमार्केट में खाने की दस वैरायटी मिलती है ना, चलो ब्लैक चॉकलेट ले लेते हैं, आपके कर्ड ले लेते हैं, योगर्ट ले लेते हैं, ये ले लो वो ले लो, नाचोज ले लो, तरह तरह की चीजें तुम खरीद लाते हो। क्या ऑप्शन है खाने पीने के? तो ऐसे ही आर्द्र भूमियों पर तरह तरह की वनस्पतियां होती हैं और विविधताएं होती हैं, इसलिए खाद्य श्रृंखला जटिल होती है, बायोलॉजिकल सुपरमार्केट होते हैं। इसीलिए प्राचीन काल में जितनी भी सभ्यताओं का विकास हुआ है वह आर्द्र भूमियों पे हुआ है। मेसोपोटामिया की सभ्यता देख लो, दजला फरात नदियों के किनारे बनी हुई है। भारत की सिंधु घाटी सभ्यता सिंधु नदी के किनारे, वो क्या है? आर्द्र भूमि है। तो इसीलिए सारी सभ्यताएं भी वहीं पर बनी है। और आर्द्र भूमि क्या होती है? वाटर प्यूरिफायर भी होती है, अशुद्ध जल को शुद्ध करती है, क्योंकि जो छोटी छोटी बजरी मिलती है ना, वो अशुद्धता को साफ करने के काम में आती है, एज ए फिल्टर वर्क करती है। तो इसीलिए यह भी एक आर्द्र भूमि है। तो ये सारे गुण इसमें होंगे। और आर्द्र भूमियों में चावल का उत्पादन यहाँ पर अच्छा होता है। यहाँ पर प्राकृतिक जल निकासी प्रणाली भी विकसित है, जो कि अशुद्ध जल को शुद्ध में बदल रही है। और यहीं पर वेम्बनाड कोल आर्द्र भूमि जो है, तो उसी का एक हिस्सा है कोल आर्द्र भूमि। और यह रामसर अभिसमय के तहत रामसर साइट में भी लिखी गई है। और यहाँ पर कई आक्रामक प्रजातियां भी मिलती हैं, यानी कि कुछ ऐसी वनस्पतियां मिलती हैं, कुछ ऐसे वन्यजीव मिलते हैं जो कि अन्य जीवों के लिए हानिकारक हैं। तो यहाँ पर क्या है हमारे, ये इस तरीके से केरला में मिलेगी हमारे कोल आर्द्र भूमि। बाकी बहुत सारी आर्द्र भूमियां हमारे रामसर साइट्स में हैं, जिनके नाम आप आसानी से पढ़ सकते हो, इस पीडीएफ में आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, ठीक है, हाँ।
किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा है अरविंद ने कि एक सवाल का क्वेश्चन देना, तो बच्चा अरविंद क्वेश्चन लिख दो, दे देंगे जवाब। चलिए तो एक और टॉपिक कर लेते हैं, रेड प्लस कार्यक्रम। क्या है रेड प्लस कार्यक्रम, कई बार पूछा गया है। देखिए युगांडा में, युगांडा में हमारा क्या हुआ, निर्वनीकरण वन निम्नीकरण के होने से कटौती, यानी कि जो रेड प्लस कार्यक्रम है वह किया गया। तो युगांडा अफ्रीका के अंदर रेड प्लस यानी कि reducing emissions from deforestation and forest degradation कार्यक्रम को किया गया। और यहां पर देखा गया कि ऐसा कौन सा कारण है जिसकी वजह से वन कम होते जा रहे हैं और वन की वजह से कैसे पर्यावरण प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। तो हम चाहते हैं कि निर्वनीकरण को और डिग्रेडेशन को कम किया जाए और पर्यावरण प्रदूषण को सुधारा जाए, कम उसको कम कर दिया जाए पर्यावरण प्रदूषण को। तो युगांडा ऐसा पहला अफ्रीकी देश बना है जहां पर यह कार्यक्रम हुआ है। रेड प्लस का उद्देश्य क्या है, निर्वनीकरण और वन निम्नीकरण की कमी से जो भी कार्बन डाई उत्सर्जन हो रहा है उसे रोका जाए, कार्बन डाई उत्सर्जन में कमी लेकर आई जाए। तो ये सारी चीज यहां पर की जा रही है। तो बच्चों रेड प्लस, रेड प्लस कैसे चलता है? हमारा जलवायु परिवर्तन पर जो संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क है, UNFCC, United Nation Framework Convention on Climate Change, तो यूएनएफसीसी को आपके परिणाम प्रस्तुत करता है रेड प्लस कार्यक्रम, और जो भी रिजल्ट मिलते हैं उसके बेसिस पर इसे पेमेंट मिलता है कि रेड प्लस प्रोग्राम में अगर तुम निर्वनीकरण को कम कर पा रहे हो, वन निम्नीकरण को कम कर पा रहे हो, कार्बन डाई उत्सर्जन कम हो रहा है, तो फिर आपके पेमेंट मिलेगा इसको। तो इस तरीके से यूएनएफसीसी जो है वो इसे पे आउट्स देती है। और यह जो प्रोग्राम है उसमें यूएनएफसीसी देशों द्वारा विकसित यह एक तंत्र है, जो जितने भी यूएनएफसीसी के सदस्य होंगे उन देशों द्वारा यह विकसित एक तंत्र होगा और इसमें विकासशील देशों को वनाच्छादित भूमि से उत्सर्जन में कमी कम करने तथा कम कार्बन आधारित निवेश को प्रोत्साहन देकर सतत विकास को प्रोत्साहित किया जाता है। जैसे कि हमारा हिमालय का एरिया है, तो हमारे हिमालय के एरिया पर क्या है, बहुत ज्यादा निर्वनीकरण किया जा रहा है और बहुत ज्यादा पेड़ वेड़ काटे जा रहे हैं, उससे कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा उत्सर्जित हो रही है। तो अब हमें उसको रोकना है। तो हमारे हिमालय पर, ट्रांस हिमालय पर रेड प्लस परियोजना चल रही है, तो ये निर्वनीकरण को रोकते हैं। जैसे कि पूर्वोत्तर राज्यों में भी ये काम कर रहे हैं। तो जैसे जैसे ये रोकेंगे उससे क्या होगा, कार्बन आधारित निवेश बढ़ेगा, फ्यूचर में हमारा कार्बन क्रेडिटिंग भी बढ़ जाएगी और सतत विकास को हम बढ़ा पाएंगे। तो इस तरीके से ये काम करते हैं। तो देखिए रेड प्लस के तीन चरण हैं।
यहां पर तीन चीजों के आधार पर ये काम करता है। पहला रेडीनेस। रेडीनेस यानी कि किस तरीके से निर्वनीकरण और वन निम्नीकरण को रोका जाएगा, क्या उसकी रणनीतियां होंगी, कैसे कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, इसको तत्परता से तैयारी की जाती है। तो पहला जो चरण है इसका वो है फर्स्ट स्टेप रेडीनेस, तत्परता। दूसरा है कि जो तुमने strategy बनाई है, जो भी क्षमता निर्माण किया है उसको अप्लाई करो, इंप्लीमेंटेशन करो। तो जो प्रदर्शन गतिविधियों का चरण है उसे क्रियान्वयन या इंप्लीमेंटेशन कहा जाता है। यह दूसरा चरण है। तीसरा चरण है रिजल्ट बेस्ड पेमेंट, परिणाम आधारित भुगतान, यानी कि जो भी तुमने अच्छा रिजल्ट प्राप्त किया है उसके अकॉर्डिंग तुम्हें बेनिफिट होगा, उसके अकॉर्डिंग पे आउट्स होंगे। तो यह तीसरा चरण है। तो इस तरीके से रेडीनेस, इंप्लीमेंटेशन और पेमेंट्स, आरआईपी, ठीक है। को आरआईपी का मतलब रेस्ट इन पीस होता है, पर इसे याद रखने की टर्म है, रेस्ट इन पीस नहीं, रेडीनेस, इंप्लीमेंटेशन और पेमेंट्स है, ठीक है। तो ये तीन चरण है हमारे रेड प्लस परियोजना की, और इस पर पहले भी यूपीएससी प्रीलिम्स में क्वेश्चन आए हैं और हिमालय, ट्रांस हिमालय पर यह प्रोग्राम भारत में भी चल रहा है। भारत इसके अंदर पैसे देता भी है और इसके लाभ को प्राप्त करता भी है, दोनों ही काम भारत करता है। तो यह एक निश्चित अवधि के अंदर निर्वनीकरण को रोकने के लिए चलाया गया प्रोग्राम है और निर्वनीकरण को रोकने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन भी इसमें किया जाता है। इसके अंदर जो टेक्निकल मूल्यांकन होता है कि कितना पैसा मिला, कितना निर्वनीकरण रुका, तो उसके लिए संयुक्त राष्ट्र हेल्प करता है। तो संयुक्त राष्ट्र समर्थन मूल्यांकन इसमें करता है। और यहां पर ब्राजील जो है वह एक ऐसा देश है जिसने सबसे पहले रिजल्ट दिया और रिजल्ट आधारित परिणाम पैसे भी इसे मिल गए। तो काफी जगह यह काम कर रहा है। आपके 1.9 बिलियन लोगों लोग इससे जुड़े हुए हैं, 240 मिलियन लोग इससे डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, इसके काम कर रहे हैं। इसके अंदर ऐसा नहीं है कि सिर्फ सरकारी संस्थाएं काम करती हैं, एनजीओ भी हेल्प करते हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस भी इसमें हेल्प करते हैं, तो ये सारी चीज भी इसमें हेल्प करती हैं। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत ही यह कार्यक्रम चालू किया गया था, रेड रेड कार्यक्रम, और फिर वो रेड प्लस हो गया। तो यूएन रेड कार्यक्रम क्या है, सिर्फ और सिर्फ विकासशील देशों के अंदर निर्वनीकरण और वन निम्नीकरण को रोक रहा है ताकि उत्सर्जन में कमी हो। तो ध्यान रखिएगा केवल और केवल विकासशील देशों में चलता है और इसकी शुरुआत हुई थी 2008 में, 2008 में इसकी शुरुआत हुई। तो देखिए यहां पर केवल विकासशील देश में जहां जहां रेड रेड मार्क है वर्ल्ड मैप में, केवल वहीं वहीं पर यह प्रोग्राम चल रहा है और भारत में भी चल रहा है। यह कार्यक्रम क्या है, खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और यूनाइटेड नेशन पर्यावरण कार्यक्रम यूनेप यूएनईपी, इन सभी से तकनीकी विशेषज्ञता भी प्राप्त करता है। तो एफएओ, यूएनडीपी और यूएनईपी, इन तीनों से तकनीकी सदस्यता भी इसे मिल जाती है। तो यह कार्यक्रम अफ्रीका, एशिया प्रशांत क्षेत्र और लैटिन अमेरिका में काम करता है, क्योंकि यहाँ पर विकासशील देश हैं, यहीं पर ये काम करता है। तो रेड प्लस प्रोग्राम क्या है? रेडीनेस को भी समर्थन देता है, इंप्लीमेंटेशन को भी देता है और रिजल्ट बेस्ड पे आउट पर भी कार्य करता है। पर देखिए दो अंतर हैं रेड प्लस में और यूनाइटेड नेशन के रेड प्रोग्राम में। यूनाइटेड नेशन ने शुरुआत जरूर रेड प्रोग्राम से की, पर अब क्या चल रहा है, रेड प्लस चल रहा है। तो देखिए रेड प्लस क्या है, जैसे कि युगांडा में रेड प्लस प्रोग्राम चल रहा है, तो रेड प्लस का मतलब यह है कि निर्वनीकरण और वन निम्नीकरण को तो रोकना ही रोकना है, साथ साथ प्लस यानी कि जलवायु परिवर्तन के अन्य कारकों पर भी ध्यान देना है। तो यह कार्यक्रम देश की राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन की नीति के एक भाग के रूप में चालू हुआ और युगांडा में फिर आगे और भी चीजें कर दी गई इसमें। युगांडा में 2015 और 2017 के बीच में कार्बन उत्सर्जन को कमी लाने के लिए भी वन परिवर्तन की चीजों को देखा गया। आपके कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जिससे कार्बन उत्सर्जन ज्यादा हो रहा है, उनका आकलन भी किया गया। ये सारे डिफरेंसेस भी देखे गए। और अभी रिसेंटली इसके परिणाम जो हैं वो United Nation Framework Convention on Climate Change ने प्रस्तुत किए हैं, यूएनएफसीसी ने किए हैं। और यहाँ पर अफ्रीका के अंदर कई डेटाज भी पता चले हैं जिससे लग रहा है कि युगांडा ने कार्बन उत्सर्जन को कम किया है। पर ये डेटा हमारे काम का नहीं है, बस आपको रेड प्लस का क्या प्रयोग है वो हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो रेड प्लस के काफी महत्व हैं। क्या महत्व है? जैसे कि हरित जलवायु कोष जो ग्रीन क्लाइमेट फंड है, इससे जो भी पैसा मिलेगा ना उससे आप वनीकरण कर सकते हो। ना सिर्फ कार्बन उत्सर्जन कम होगा, उससे प्रकृति भी संतुलित रह पाएगी। तो ये सारे बेनिफिट्स यहां पर हमें मिल सकते हैं। साथ साथ अफ्रीकी देशों को और भी कई महत्वपूर्ण कार्य मिलेंगे, क्योंकि अफ्रीका में काफी जंगल हैं और वह पारिस्थितिकी के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो उन सभी को हम संरक्षित रख पाएंगे। तो ये सारे बेनिफिट्स होंगे। साथ साथ पर कुछ चुनौतियां भी होती है और अच्छे काम में, जैसे कि अब क्या हो रहा है एशिया के, एशिया के जैसे कि भारत और चीन, और भी एशिया के बारह देश हैं, साथ साथ यूरोपियन कंट्रीज और जो अमेरिका है, अब अफ्रीका पर नजर गड़ाए हुए हैं। क्योंकि अफ्रीका पर हम क्यों नजर गड़ाए हुए हैं? क्योंकि अफ्रीका में है प्राकृतिक संसाधन, उन सभी का हम दोहन करना चाहते हैं। और अफ्रीका की समस्या क्या है? हेल्थ फैसिलिटीज, टेररिज्म से छुटकारा पाना, उनको देकर उनके प्राकृतिक संसाधनों का खनन करना चाहते हैं। अब देखो, हम कृषि प्राकृतिक संसाधनों का खनन करेंगे तो जंगल नष्ट होंगे। तो इसीलिए एक चुनौती है कि अफ्रीका पूरे जियोपॉलिटिक्स के अंदर भू राजनीतिक अवस्था में शिखर पर आ चुका है और वहां पर कृषि, खनन, ऊर्जा और वानिकी को अगर वरीयता दी जाएगी तो पारिस्थितिकी नुकसान में पड़ जाएगी। ये सारी समस्याएं होंगी। तो guys this is all for today. हाँ, किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा था?
चलिए, क्या कह रहे हो, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की उत्तर वैकेंसी कब आएगी? बेटा अभी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की वैकेंसी का कोई अता पता नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो जब आएगी तब उसके बारे में हम बात कर लेंगे। तो अभी कोई ऐसी लार्ज इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिली है, ठीक है। जैसे ही कुछ भी अपडेट होगा स्टेट गवर्नमेंट में, then I will tell you. तो बच्चों डेली रिवीजन के लिए प्री स्टॉर्मिंग क्लासेस चल रही हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर, तो यहाँ पर टेस्ट सीरीज कर सकते हो और प्रीलिम्स को आप शॉर्ट शॉर्ट सक्सेस में बदल सकते हो। साथ साथ अनअकैडमी के कल कॉम्बैट है, कल 11 बजे अनअकैडमी का कॉम्बैट है, तो सभी बच्चों को टेस्ट देना है, फ्री टेस्ट है ये। और रैंक देखो कि रियली में तुम्हारा लेवल क्या है अभी नेशनल लेवल पर, ताकि तुम्हें पता तो चले कि कितना पढ़ चुके हो और कितना और पढ़ना है। तो ये सारी चीजें यहां पर आपको पता होनी चाहिए। तो एक घंटे में 60 क्वेश्चन होंगे और check yourself before UPSC test you. तो यहां पर आपको फ्री टेस्ट है, बस S S live referral code use करो और इस टेस्ट को दो, ताकि तुम्हें तुम्हारी स्ट्रेंथ पता चले, तुम्हारी वीकनेस तुम्हें पता चले। और अनअकैडमी के बैचेस को सब्सक्राइब करने के लिए, ज्वाइन करने के लिए बैचेस को आप double S live referral code को यूज कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को सही डायरेक्शन दे सकते हो। And guys please like and share the video. Video को लाइक भी करो, शेयर भी करो और आप अपने विचारों को कमेंट के द्वारा हम तक पहुंचा सकते हो। और जिन भी बच्चों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन्होंने बेल आइकन नहीं दबाया है उसे दबा दो ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिले। और मेरी ये डेली क्लास होगी रात को 10 बजे, तो रात को 10 बजे बिना किसी हिचकिचाहट के सारे काम छोड़कर क्लास में आओ। डेफिनेटली मोर देन 50% क्वेश्चन की गारंटी आपको मैं दे रहा हूं। यूपीएससी प्रीलिम्स 10 अक्टूबर को देख लेना, जो भी क्लास में पढ़ाया जा रहा है उससे 50% से ज्यादा क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, कुछ भी नहीं बचेगा। और 50% क्वेश्चन आ गए तो फिर सेलेक्ट होने से तुम्हें कौन रोक सकता है। तो इसीलिए कंटिन्यूअस क्लास लो, पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी at the rate Unacademy S K Sharma पर, और रिवीजन करते रहो। बाकी रिवीजन के लिए मैराथन सेशन हम ले लेंगे ताकि आपका रिवीजन फटाफट भी हो जाए। तो thank you to all of you guys, have a good night.